चलिए भाइयों बहनों सबको दोबारा से एक बार राम राम। डाउट सेशन है, जिसको जो भी डाउट है आप लोग पूछेंगे, लेकिन पूछने से पहले पहले मेरे को पांच मिनट दीजिएगा। एक इंटरेस्टिंग सी चीज बताना चाहता हूँ। एक आ, हमारे ग्रुप के हैं, नाम तो खैर मैं लेते नहीं स्टूडेंट्स का, इस तरीके से अच्छी बात नहीं है। वो बंदे ने मेरे साथ काफी देर बात की थी परसों, परसों नहीं, I think Sunday या सैटरडे को। उसने बोलता है कि सर मैंने पैसा बहुत कमाया है, पैसा कमाता हूँ लेकिन एस एल हो जाता है या पैसा मार्केट वापस ले जाती है। मैं कहा भाई इसमें तुम कौन सी नई स्टोरी सुना रहे हो, तो सभी का यही है। लेकिन आपने देखा होगा मैं दो चीज पे बहुत ज्यादा निर्भर करता हूँ और बहुत ज्यादा मानता हूँ। पहली बात, मैं टिप्स के बहुत खिलाफ हूँ, क्योंकि टिप्स वही चीज है जो अरविंद केजरीवाल दिल्ली में कर रहे हैं, लोगों को एकदम मुखिया बना देते हैं। ये चीजें ऐसी होती है जो स्लो पॉइजन होती है, ठीक है। इन चीजों को मैं बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता। दूसरी चीज, जब आप एनालिसिस करो आपका, जब आप लॉग इन करते हो अपने किसी भी डीमेट के अंदर, वो बोलते हैं नाइन्टी परसेंट जो लोग हैं वो नुकसान खा रहे हैं। तो आप ये समझने की कोशिश करो कि नाइन्टी परसेंट लोग हैं कौन, और इनमें से कितने लोग हैं जो टिप के ऊपर डिपेंड करते हैं। I think बहुत सारे, बहुत सारे। एक और चीज आपने सुनी होगी मेरे मुंह से, कई बार सुनी होगी कि बिना मरे स्वर्ग नहीं मिलता। मैं आपके लिए ट्रेडिंग नहीं कर सकता जब तक आप मेहनत नहीं करोगे, आप आगे नहीं बढ़ोगे, भगवान भी आपको हेल्प नहीं कर सकता। और इसमें ना मैं बहुत अच्छी एक स्टोरी सुन रहा था। हाँ, स्टोरी सुनाऊं नहीं सुनाऊं? टाइम बहुत जाता है।
पार्ट ऑफ the learning है सर।
सुनाइए सुनाइए सर।
<laughs> चलिए, स्टोरीज ना अपने को बहुत ही वो करती है। छोटी सी स्टोरी नहीं है इसमें, ऐसा कोई वो नहीं है। एक बार क्या होता है कि एक बार क्या होता है कि लक्ष्मी जी, जो कि किसकी वो देवी है, पैसे की, राइट।
समरी वाइज सुना दो।
आप में से कौन कौन लोग हैं जो सनातन को मानते हैं और सुबह उठ के पहले हाथ जोड़ते हैं भगवान की और लक्ष्मी का आवाहन करते हैं, उसके बाद काम करते हैं? बहुत लोग होंगे ऐसे, बनिया और ये लोग तो इनके बिना तो <laughs> कुत्ते ही नहीं है, ठीक है। लक्ष्मी जी बैठी थी सरस्वती जी के साथ। अभी आ, सबको ही पता है सरस्वती जी क्या देती है, ज्ञान देती है। लक्ष्मी जी क्या देती है, पैसा देती है। तो पहली बात तो मैं आपसे पूछूंगा कि भाई आप किसकी पूजा करना चाहते हो, लक्ष्मी जी की या सरस्वती जी की? सच बोलना है, दिल पे हाथ रख के है, और चैट में डालना है, बोलना कुछ नहीं है, चैट में डालना है Lakshmi ji L and Saraswati ji S.
बोलेंगे सब सरस्वती, लेकिन है सब लक्ष्मी के भक्त। बहुत बढ़िया बात है। लेकिन सर जो फैक्ट ऑफ the matter है ना, अ, नहीं आप सबको देखिए, आप बोल नहीं रहे हो, फोर्टी सेवन लोग हो, मत बोलिए, कोई टेंशन नहीं, बट एटलीस्ट आप जब कुछ टाइप करते हो ना तो मेरे को ये रहता है कि आप लोग अटेंटिव हो, है ना। तो दोनों बैठ के अ, दोनों हमारी माताएं बात कर रही थी, तो दोनों जाती हैं अ, ब्रह्मा जी के पास, कहती है ब्रह्मा जी ब्रह्मा जी, पहले लक्ष्मी जी जाती है, कहती है ब्रह्मा जी ब्रह्मा जी मुझे एक वरदान दीजिए। तो ब्रह्मा जी कहते हैं भाई ऐसा क्या ओकेजन है या क्या वो है, क्या वरदान तुम्हें चाहिए, क्यों चाहिए? तो लक्ष्मी जी कहती है कि मेरे को एक वरदान चाहिए, क्योंकि वो ऑब्वियसली कोई भी अपने आप को माता भी ये सोचते कि सबसे बड़ा मैं हूँ, भगवानों में भी यही है ना, सबसे बड़ा मैं हूँ। तो लक्ष्मी जी कहती है नहीं ब्रह्मा जी मेरे को तो वरदान चाहिए। तो ब्रह्मा जी कहते हैं बताओ क्या वरदान चाहिए। लक्ष्मी जी कहती है कि आ, मैं जिसको चाहे जो मर्जी दे सकूं, मेरे पास ये इच्छाधारी होना चाहिए, इच्छा ये होनी चाहिए मैं जहां पे जाऊं, जो भी मेरा जो भी मुझे बुलाए, मैं जहां पे जाऊं और मुझे जहां पे जिसका घर अच्छा लगे मैं वहां पे जाऊं और मैं उसको जो चाहे दे सकूं। तो ब्रह्मा जी कहते हैं कि भाई बात तो आपकी अच्छी है और मुझे इसमें कोई परेशानी नहीं है, लेकिन मैं आपको ये वरदान देता हूँ एक ट्विस्ट के साथ। ट्विस्ट क्या रहेगा कि आप जिसको चाहो जब चाहो जो मर्जी दे सकते हो, लेकिन लेकिन उस इंसान से मैं जब चाहे वो चीज वापस ले सकता हूँ। तो लक्ष्मी जी बोलती है चलो ठीक है भगवान आपने बोला है तो अच्छी बात है। तो वापस आ जाती है। तो अब सरस्वती जी कहते हैं कि मेरी फ्रेंड लेके आ गई वरदान, तो मुझे भी कुछ मिलना चाहिए। तो सरस्वती भी जाती है ब्रह्मा जी के पास और सेम बात दोहराती है कि अ, अ, भगवान आपने अ, लक्ष्मी जी को वर दिया तो आप मुझे भी वर दीजिए। तो लक्ष्मी जी कहते, वो भगवान जी कहते हैं कि भाई हाँ मैंने उनको दिया है तो आपको मना नहीं कर सकता, आपको भी वर देता हूँ, बताइए आपको क्या चाहिए। अ, रोजो ji if you don't know Hindi, मैं इंग्लिश में भी बना के डाल दूंगा इसको, तो अभी तो मैं फिलहाल कंप्लीट करता हूँ। तो सरस्वती जी कहती है कि जी भगवान जी आप सेम डील होती है, तो कहते हैं कि देखो एक काम करते हैं कि तुम जो जो मैंने लक्ष्मी जी को ऑफर दिया है मैं वही ऑफर आपको देती हूँ कि जो भी आपको बुलाएगा आप वहां पे चले जाना और अ, आप जो चाहे उसको दे सकते हो, लेकिन मैं वापस लेने का अधिकार रखता हूँ। तो यहाँ पे सरस्वती जी क्या कहती है ना कि नहीं भगवान ऐसा नहीं होगा, मैं लोगों को के बुलाने से नहीं जाऊंगी, जब लोग मुझे पाना चाहेंगे तो ही मैं उनके पास जाऊंगी, और आप ऐसा वर दीजिए कि मैं जो चाहे उनको दे दूं बट आप उसको वापस ना ले सको।
ठीक है जी। तो ये जो बात हुई थी किसी युग में, किसी सतयुग में, ये बात आज तक सच है। लक्ष्मी जी आपके पास आती है, वो अपनी मर्जी से आती है, आप बुलाओगे तो नहीं आएंगी, अपनी मर्जी से आती है। और भगवान जी जब चाहे उनका दिया हुआ आपसे ले सकते हैं। लेकिन अगर आप सरस्वती जी की पूजा करते हैं, सरस्वती जी क्या है? She is a goddess of learning, right, knowledge है। तो जब आप सरस्वती जी की पूजा करते हो ना, तो और उससे आपको जो मिलता है वो भगवान जी भी वापस नहीं ले सकते। तो जो भी बंदा मेरे पास आता है ये बोलता हुआ कि वो नहीं है, तो मैं वही कहता हूँ कि भाई तुम्हारी पूजा में थोड़ी सी कमी रह गई होगी, अदरवाइज सरस्वती जी का अगर आपने ध्यान किया, उसका अगर आपको मिला है तो वो वापस नहीं लेके जाती है। ठीक है। ऑन this note मैं आपको बार बार यही याद दिलाता हूँ कि आप जितना कमाते हो वो लक्ष्मी जी है, वो आप बेशक कमा लो वापस ले जाएगी। टिप वाले क्या करते हैं, उनके पास लक्ष्मी आती है, भगवान जी वापस ले लेते हैं। सरस्वती वाले क्या होते हैं कि भाई जिनको एक बार चीज आ गई उनको एक चीज आ गई। जय माता दी। चलिए, so let's open it for question and answers. मैं आज दो चीजें बताना चाहूंगा अपनी तरफ से, but probably after the you know the doubt session, जब आपके सारे प्रश्न खत्म हो जाएंगे तो एक बहुत अच्छी चीज बताना चाहूंगा। तो let's open it up. जिसका भी कोई प्रश्न है आप अपना हैंड रेज कर सकते हैं और हम लोग वहां से शुरू करते हैं। चलिए, किसी का कोई प्रश्न नहीं है क्या? मजा आ जाएगा ऐसा हो तो। चलिए, अच्छा मैं यहाँ पे नहीं, सचिन पात्रा जी बताइए सर, क्या प्रश्न है आपका?
Sir, uh, my question is, um, sometimes like with regards to the G S L V candles, sometimes I have seen that uh, sometimes in green um, candles, we get the black interior, and sometimes in like the red candle, we get the blue interior. Uh, what does this mean? And how do we like make sense of it in terms of the trade or the market?
Sir, that simply means that uh, uh, still uh, you need uh, blessings from Saraswati Mata. Because I have told you, you have to go to this website, trading learner dot co dot in, click on videos, click on Brahma.
Okay.
Okay. And see all these videos, okay. See, Brahmastra is a tool.
Okay.
Brahmastra is a tool which is not like uh, कहीं से प्रकट नहीं हुआ है। It, मैं आपको म्यूट कर रहा हूँ क्योंकि आवाज आ रही है, आप अनम्यूट कर लेना जब भी आपको बात करनी है। So Brahmastra is a tool which has gone through so many revisions. Okay, we started from Brahmastra one point zero and now we are at Brahmastra four point two. So if you have adopted the Brahmastra recently, you have to go through the journey that what exactly Brahmastra and how it do. You are talking about the uh, candles getting blue. It is only happened four point x version.
Okay. So if you only want to learn why it is getting blue and other colors, you have to saw, you have to see this last portion here. Yeah, from here you have to see this V four will change. V three, you can start and learn this V four, V four, V four, V four, V four, all these videos. But my advice is that if you have adopted this tool, you have to go through from first video till last video, you'll get all the knowledge. I hope this uh, answer your question, sir.
Wait sir, sorry मैंने हैंड रेज नहीं किया। हेलो।
हाँ, कोई बात नहीं सर, बताइए, कोई लाइन में नहीं है तो that.
हाँ, नहीं नहीं सर, ये एक्चुअली मैंने सारे Brahmastra के वीडियोस देखे, लेकिन इनका जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है मेरे को भी उसका वो चीज नहीं मिला शायद। अ, पता नहीं, मैं अब ध्यान से नहीं देखा, लेकिन ध्यान से ही देखता हूँ हर वीडियो। इन ये है कि जो ब्लू जीएसएलवी होता है उसमें एक रेड ऐसा अ, इन, अ, अंदर से वो आ जाता है, तो उसका शायद मुझे भी नहीं मिला ये अपनी वीडियोस में कि उसका एक्सप्लेनेशन क्या है। और रेड में, रेड जीएसएल में green type green type interior.
Okay, तो मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ, नो वरीज। एनीवेज, मेरा जो next video,
That was my question actually, sorry, but that was my question.
got it got it sir. My assumption, still my assumption that it should have been covered in either in the doubt session or in the normal video. If not, I'm telling it now. And again, uh, the next two videos will be on uh, G S L V and uh, this condition. How many of you know this condition? I'll explain you. This is again in uh, uh, thing. So sir, actually hota kya hai? Let me explain. Uh, we have uh, introduced G S L V. This is a concept of the candle. Okay. वो क्या होता है कि अगर see uh, there are, if you see here, lots of candles are here, right? This is also a green candle. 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 But what is the difference between these two green candles? So what we do, we do some kind of calculations, and that calculation tells me that uh, this candle is much more, uh, what you say, uh, having that uh, strength. That's why this green become blue. Whenever it is becoming blue, that means seller, buyers are taking control. Okay, when you compare this green, this green is also green, but when, how can you compare the strength of two candles? That's what I'm doing in these candles. Okay, so two things here, three things actually. So if, do you know what is G S L V, by the way? ये डायरी का क्वेश्चन है, हैंड रेज करके, हैंड रेज करके डायरी का क्वेश्चन है।
Yes.
जिसको पता है G S L V क्या है, हैंड रेज करो और डायरी पाओ।
जी, आपकी आवाज ना ब्रेक हो रही है।
मेरी आवाज ब्रेक हो रही है?
हाँ जी सर, बीच बीच में।
नहीं सर, मुझे हम मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बाकी लोगों का पता नहीं।
नॉर्मल आ रही है सर मेरे side.
It's good, sir.
चलिए ठीक है, अभी आगे ब्रेक हो तो मेरे को ना, मैं चैट खोल के रखा है उसमें लिख देना तो मैं देख। Aruna ma'am, you already have a diary, तो आपको तो बताने का जरूरत नहीं है। कोई नहीं बता पाए तो आपसे पूछूंगा। अ, प्रिया मैम बताएंगी। प्रियंवदा मैम आप बताइए।
सर जीएसएल, सॉरी भैया, जीएसएलवी बी का मतलब यही है ना कि बायर्स हैवी है, और अगर इस टाइप की कैंडल किसी रेफरेंस पॉइंट पे बन रही है और अ, एक कैंडल बनती है रेफरेंस पॉइंट पे और सेकंड कैंडल उससे थोड़ा ऊपर बनती है, तो हम एक लॉन्ग लेने का ट्राई कर सकते हैं वहां पे।
हाँ वो ठीक है, वो अ, जो हम ट्रेडिंग में यूज करते हैं, बट एक जनरल टर्म में, एक नॉर्मल दुनिया में जीएसएलवी क्या चीज होती है?
वो वो भैया मुझे नहीं पता, सॉरी।
चलिए नो प्रॉब्लम, आपको तो डायरी वैसे भी देनी पड़ेगी। <laughs> चलिए गौरव जी बताएंगे।
<laughs>
सर पहले तो माफ़ी चाहूंगा कि एक हफ्ते से अटेंड नहीं कर पाया, क्लाइंट विजिट था तो उसमें बिजी हो गया था।
कोई बात नहीं सर, रिकॉर्डिंग देख लीजिए, समझ में आना चाहिए।
हाँ सर, और एक टेन परसेंट क्लब के लिए मैंने आपको मैसेज किया था।
सर दोबारा कर दीजिएगा, अभी मैं फ्री हूँ अभी आज थोड़ा।
पेमेंट। हाँ सर, आपका, हाँ सर, आपका वो पेमेंट मैंने कर दिया है, तो आप प्लीज़ मुझे ऐड कर लीजिएगा वहाँ पे।
हाँ सर, ये इसके बाद कर।
जी सर, जी। और सर कई बार क्या होता है, ए, एक क्वेश्चन है कि जीएसएलवी जब बनती है तो आप हमेशा कहते हैं कि जीएसएलवी चाहे ऊपर की तरफ जाना हो या नीचे की तरफ जाना हो, तो जब तक उसका वो पॉइंट ऑफ क्या बोलते हैं कंप्लीशन को ब्रेक ना करे तब तक एंटर नहीं करना।
बिल्कुल सर, प्रश्न भी अलग है, अब तो एक दुनियादारी का प्रश्न पूछ रहा हूँ। हमारे <laughs> दुनिया में जीएसएलवी क्या चीज होती है, मैंने क्यों जीएसएलवी नाम लिया?
जो ऊपर उठा के लेके जाए या एकदम घुसा दे नीचे, जो जहाँ पे सबसे ज्यादा वेट हो।
थोड़ा थोड़ा ठीक है, बट uh, संजय जी बताएंगे एकदम करेक्टली क्या मैं वर्ड ढूंढ रहा हूँ।
G S L V buy is a buyer strength and G S L V sell is a seller strength.
Sir trading से रिलेटेड ही बात नहीं कर रहा, नॉर्मल दुनिया में जीएसएलवी क्या होता है।
सर सर ये रॉकेट का रॉकेट
चलिए अरुणा, अरुण,
G S L V rocket, G S L V rocket.
जैसा जाएगा।
अब ये देखिए, अब आप किसी को बेचारे को डायरी मिलती है, आप लोगों ने वैसे ही वो खत्म कर दिया।
सर मैंने पहले बताया सर।
गीता मैम आपने हाथ ऊपर रेज नहीं किया हुआ था तो आपका माना नहीं जाएगा।
सर मेरे यहाँ बहुत शोर है, इसीलिए जल्दी से आंसर कर दिया।
नहीं नहीं नहीं, चलिए कोई बात नहीं, और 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 क्वेश्चंस मिलेंगे, don't worry.
सो G S L V हमारी यहाँ पे सही लिखा है अमन भाई ने, G S L V candle shows the strength of, नहीं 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 हाँ ये सेटेलाइट, पृथ्वी जी ने लिखा है सैटेलाइट लॉन्चिंग सिस्टम। तो जो हम रॉकेट भेजते हैं ना यहाँ से और सीधा जो आसमान में पहुंच जाता है वो जीएसएलवी व्हीकल होता है। Global satellite launching vehicle is the नाम। ठीक है, तो जब वहां से एक बार लॉन्च होती है ना चीज, रॉकेट जब लॉन्च होता है तो सीधा वो अर्थ के वहां पे ही पहुंच जाता है। सो सेम वे मैंने इसी तरीके से देखा था कि ये जो जीएसएलवी कैंडल्स होती है ना, ये मैं उनको बोलता हूँ जो candle can change the totally impact. इसलिए मैं क्या करता हूँ कि मैं जब मुझे लगता है कि these candles are G S L V candle, अभी देखिए यहाँ पे देखिए, ये आप यहाँ पे कल का उदाहरण है। Now this is also a red candle, this is also a red candle, this is also a red candle. What is the significance of this red candle when we compare it to these two or rest of these candles? This candle, first of all, it is on the Sheshnag ji. तो शेषनाग जी क्या है, एक रेफरेंस है। रेफरेंस के ऊपर रेफरेंस के ऊपर अभी आप देखिए, रेफरेंस के ऊपर क्या हुआ, ये जब रेड कैंडल बनती है तो ये रेड कैंडल बोल रही है कि मैं छोटी मोटी रेड कैंडल नहीं हूँ, मैं तो गिराने वाली रेड कैंडल हूँ। मतलब कि बाकी रेड कैंडल से बहुत ज्यादा दम है मेरे अंदर। ठीक है जी। तो any red candle which is having strength than other red candles will be a G S L V. और जीएसएलवी को हम कैसे अलग से पहचानें, हम दो तीन चीजें पढ़ते हैं, जीएसएलवी पढ़ते हैं और चोर कैंडल पढ़ते हैं। तो ये वो कैंडल होती है, इसका नाम ध्यान कर लो, जब भी इस तरीके की कैंडल आती है इसका मतलब कि वो नॉर्मल सेलिंग नहीं है, या अगर मैं यहाँ पे देखूं तो ये नॉर्मल बाइंग नहीं है, ये नॉर्मल बाइंग नहीं है, ये ऐसी बाइंग है जो कि थोड़ा तो ऊपर लेके जाएगी, कहाँ तक लेके जाएगी मुझे पता नहीं, that we have to see, but कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो वो चेंज करेगी। Okay, so whenever a red candle is turning into black G S L V and green candle turning into blue G S L V, that means those candles are stronger when compared to the normal color. Okay, I hope it answers. Apart from that, we also work on another candle called chor candle. अभी जी चोर कैंडल में क्या होता है, ये बातें मैंने हजार बार कही तो आज एक हजार एक भी बार और कहता हूँ।
नहीं sir, wait sir, sorry sorry sir, sorry to disturb you.
हाँ सर,
नहीं सर, ये अ, बोलना था, मतलब इनका भी सेम क्वेश्चन था और मेरा भी, मतलब वही सेम। यहाँ, ये- अगर यहाँ पे जो ये भी ये जीएसएलवी है ना सर, ये दो अ, बड़ी जीएसएलवी है, आप राइट में आएंगे तो ये दो बड़ी जीएसएलवी है, ठीक है। तो ये ये नहीं, ये अपना ब्लू वाली पकड़ लीजिए पहले तो।
ये और ये ये हाँ
हाँ, तो इसमें अ, कुछ जगह पे ऐसा देखा गया है, इसमें ब्लैक, जैसे यहाँ पे रेड में जैसा ब्लैक आता है ना, वैसे ये अ, ये ब्लू में ब्लैक आता है।
हाँ हाँ
Um, sir, maybe I can help here. If you if you go to uh, Nifty fifty chart in fifteen minute time frame,
Nifty fifty spot और future spot,
spot.
So can we consider those candles as chor candle, sir? Green candle mein if black color comes.
no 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 Let me understand what uh, uh, Sachin is saying, then I will uh, come to you. हाँ sir, बताइए sir.
And then if you go to the twenty-two and twenty-three April, twenty-second and twenty-third April, that time frame.
Okay sir.
Yeah, if you just squeeze a little bit, so you have like twenty-one, twenty-two, twenty-three, or all of four of them.
Like this,
Yeah. So uh, let me just minimize that. Okay. So if you look at which one I was talking about. Yes. So um, if, uh, eighteenth April, the last candle forming at three fifteen P M If you see that.
right?
Do you see that?
Yeah, yeah.
Yeah, you, you see that's a green candle, right? But the interior is black.
Okay, okay, okay. हाँ sir.
Now, now if you look at the first, first candle of the twenty-two, it's a red candle, but the interior is blue. That's what I was talking about.
Say.
Yeah, this, this candle, right?
This, this one, yes.
Yeah. So uh, you have to let go the first candle of the day, first and last candle of the day.
Okay.
What happens when this logic comes, the first candle and the last candle, even if uh, it has to show me, uh, ideally it has to show me the blue color here. Okay, because a green candle cannot have a, a black color.
Mm-hmm.
If green, uh, but it will, it can only happen either the last candle of the day, last candle of the day, or first candle of the day.
Okay.
So even if it is black, consider it of the uh, blue color.
Okay. I see. Okay.
This is because this happened actually when I was writing the code. When you, the day is starting, uh, I wanted to write this code for all the, uh, uh, you know, universal. So if I uh, make this color as blue, I have to write it here that it is only for Indian market and understand nine fifteen ki candle ko, you don't change the color like this. I have not did it because I want, because there are few people who use it for other markets also, which is non-Indian markets. I got your point, but the thing is, uh, whatever the color, like this blue color, it has to be black color. Consider it as a black color.
Got it. Thank you.
Blue again.
Okay sir, uh, I hope this clarifies, right?
Sir, one more doubt in that only, sir. Uh, so say if the candle is green and uh, delta is opposite, so will it be colored black or red or uh, yellow?
Yes, it has nothing to do with delta ma'am.
Okay, this blue, black and blue color is not related to delta.
Delta में हमारा no no no, it is uh, there is something different which is changing the colour. जो डेल्टा है, डेल्टा तो we can not use here because delta is a proprietary for there is no, I not I am not uh, aware of any such uh, tool which shows the delta. Uh, what TradingView use is uh, volume, selling volume. You can call it as selling delta, but that is a different thing. Volume is a different thing. So volume के हिसाब से जो change होता है, that is the R chor candle. Is that fine, ma'am?
Okay, okay, sir.
भैया एक क्वेश्चन है मुझे।
हाँ बताइए।
एक्चुअली जब ये जीएसएलवी बी या फिर एस बनता है तो सपोज एक कैंडल बन जाती है जो कि ब्लैक है, उसके बाद में नेक्स्ट कैंडल सडनली रेड बनती है इंस्टीड ऑफ this black और ब्लैक वन। तो यहाँ पे हमें शॉर्ट के लिए जब देखना है तो लाइक कितना कंफर्मेशन चाहिए और कितने पॉइंट्स के लिए वेट करना, because अगर हम जीएसएलवी एस को देख रहे हैं और करंट कैंडल बनी है तो उसकी नेक्स्ट कैंडल भी हम एक्सपेक्ट करेंगे कि ये ब्लैक ही बननी चाहिए, if I am not wrong भैया। तो
यहाँ पे ना मैं actually I was keeping it for the last, but uh, जो मैं आपको बताना चाहता था, कितने लोग हैं?
क्या scenario?
साठ लोग हैं अभी।
अच्छा अच्छा, मैं,
अभी ये साठ लोग
मैं पहले जंप
ना, that's fine, that's fine, that's fine. If it is a question, that means मैं सही आंसर लिख के लाया था चिट पे। चलिए,
आप हाँ जब नहीं जब जब सबको रिक्वायर हो इस क्वेश्चन का आंसर तो मैं वेट करती हूँ भैया, नो प्रॉब्लम, बस I put down my question.
नहीं नहीं नहीं, this is actually, this is what I wanted to teach today. Okay, I take rest of the questions later, क्योंकि ये सभी का प्रश्न है।
Okay okay
अब आप एक चीज में एक चीज मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, अगर आप चार्ट को फॉलो करो, बस चार्ट को फॉलो करो आप, ये पंद्रह मिनट, अब ये लगा हुआ चार्ट है तो मैं यहीं पे दिखा दूँ, ठीक है।
अच्छा
ये कैंडल कौन सी है?
भैया
हाँ बताइए बताइए।
ठीक, green, if you don't mind, कल का बैंक निफ्टी में भी यही सब सिनेरियो बन रहा था, अगर आप कल का भी देखें तो, और otherwise I am fine here, fine यहाँ पे भी चलेगा।
हाँ हाँ हाँ, सारा बता सारा बताता हूँ, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं।
ठीक है ठीक।
ठीक है जी, चलिए। अरे यार मैं पूरा जो वीडियो बनाया ना वो सारा का सारा मैं यही क्लास में बता दूंगा, फिर कोई वीडियो ही नहीं देखेगा। चलिए कोई बात नहीं, मेरा वो नहीं है कि मैं आपको अपना वीडियो दिखाऊं, नॉलेज देना चाहूँ। देखिए आप ना एक चीज को समझिए, अभी खैर ये चार्ट बहुत पुराना हो गया, मुझे नहीं पता यहाँ पे CD Zone होगा या कुछ और होगा, बट इस सिनेरियो से ना खुद को आप परिचित करवाइए। कभी भी जब बैंक निफ्टी या कोई भी स्टॉक ऊपर से नीचे गिरता है ना, it always falls with G S L V. ठीक, अभी एक जगह ऐसी आती है जब आप पत्थर ऊपर फेंकते हो तो पत्थर कैसे जाता है, ऐसे तो नहीं गिरता ना, पहले जाता है फुल स्पीड में ऊपर जाता है, फिर कम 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 स्पीड होती है और कम होती है, फिर ऐसे आता है, फिर थोड़ी देर रुकता है, फिर गिर जाता है। तो ये वी शेप कभी भी रिकवरी नहीं होती, हमेशा यू शेप रिकवरी होती है। अभी हम इसको पहचाने कैसे, देखिए उसको पहचाने का ना मैं आज आपको एक टूल बता के देता हूँ। यहाँ पे कभी भी आप जी एस एल वी बन जाती है ना इस तरीके की, और it should be in the bottom, ऐसे मिडिल में नहीं होनी चाहिए, जैसे ये वाली मिडिल में, मिडिल में नहीं, ये आप जो मैं बता रहा हूँ सिर्फ काम करेगा एकदम बॉटम पे। ये बॉटम में एक G S L V, G S L V sell side की बनी, उसके बाद वो कैंडल क्योंकि अभी ब्लैक है तो इसका मतलब मुझे समझ में आ रहा है कि बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ है। उसके नीचे जब भी आप ऐसा आप ये वाला स्ट्रेटेजी लगाओ, उसके नीचे में आप एक अगर विक है तो विक के साथ, विक नहीं है तो बिना विक के साथ एक ऐसे लगा लो, ठीक है। ये छोटा सा टच एंड गो का एग्जाम्पल है यहाँ पे। उसके बाद क्या होना चाहिए, अगर इसके अंदर बाइंग स्ट्रेंथ थी, ठीक है, जैसे इस वाले में बाइंग स्ट्रेंथ थी, बाजार नीचे आया, इसमें बाइंग स्ट्रेंथ थी, बाजार नीचे आया, इसमें बाइंग स्ट्रेंथ है, अभी तक ऐसा लग रहा है। Wait for the next candle, next candle ninety percent of the time एक इनडिसाइसिव कैंडल बनेगी इस तरीके से। अगर कभी भी ऐसी इनडिसाइसिव कैंडल बनती है तो वो कहते हैं ना गेट सेट गो, तो ये गेट आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसमें सिर्फ एक ही है कि जो बॉडी है, चाहे विक नीचे जाए कोई बात नहीं, विक नीचे जाए तो अच्छी बात है, कोई बात नहीं, अच्छी बात है, लेकिन बॉडी ऊपर क्लोज होनी चाहिए। जैसे इस सिनेरियो में क्या है, उन्नीस बीस का फर्क है, ठीक है, तो मैं इसको मान लेता हूँ, ठीक है, मैं इसको एक वो लगा लेता हूँ। अभी यहाँ पे अगर इस तरीके की बनती है और इस कैंडल का हाई अगर टूटता है, ठीक है, उसके ऊपर आप एक बाय बना सकते हो। आपका एस एल कितना होगा, आपका एस एल इतना सा होगा जितनी बड़ी ये कैंडल है। अगर मैं यहाँ पे एस एल लेता हूँ तो कितना एस एल है मेरा, हार्डली मैंने इसके ऊपर बाय बनाया और यहाँ पे कितना है, चौबीस पॉइंट्स का मैं एस एल बना रहा हूँ। चौबीस पॉइंट्स में आप one is to one, one is to two, whatever आपको जैसा लगता है। तो यहाँ तक ये गेट हो, गेट हो गया। अभी इसके अंदर सेट का होता है, सेट होता है, अगर आप देखोगे इसका ऊपर हमेशा इसका ऊपर ये एक इनसाइड कैंडल होगी ninety percent of the time. अगर इनसाइड कैंडल नहीं है तो छोड़ देना, थोड़ा मुश्किल रहेगा। ओके, उसके अंदर फिर क्या होगा, उसके अंदर फिर और इस तरीके से कैंडल बननी चालू होगी।
और एक कैंडल बनेगी, जो कैंडल बनेगी ग्रीन ही कैंडल होगी, लेकिन इसके अंदर होगी स्ट्रेंथ। ठीक है, इसका मतलब क्या है, जहां पे ब्लैक कैंडल के अंदर एक इनडिसाइसिव कैंडल के अंदर आपने यहाँ पे जैसे ब्लू देखा, that is set. Set का मतलब क्या है, अभी देखिए डिपेंड करता है, जो गेट के अंदर आ, बनाएंगे, एंट्री बनाएंगे, उनको रिस्क ज्यादा है तो रिवॉर्ड भी ज्यादा है। सेट के अंदर क्या है, ये सेट कभी यहाँ पे आता है, कभी यहाँ पे आता है, और बहुत टाइम मैंने देखा है यहाँ पे आता है। ठीक है, तो आप जैसे भी आपका नेचर है ट्रेडिंग करने का, आप गेट पे कर सकते हो या सेट पे कर सकते हो। और गेट सेट होने के बाद जब होगा तो ये गो में ही कन्वर्ट होगा, काफी ज्यादा संभावना इस तरीके की है। प्रॉब्लम यह है कि अगर आप सेट में भी एंट्री बनाते हो, मान लीजिए सेट पे भी एंट्री बनाते हो, तो भी आपका एस एल ब्लैक कैंडल का लो होगा या इस वाली कैंडल का लो होगा, थोड़ा एस एल बड़ा होगा, बट वहां से you can look for a very good move. अभी चलिए बैंक निफ्टी में भी यही हुआ है, और मैंने आप सबको बोला था, आपको लॉजिक नहीं बताया था, लॉजिक आज बता रहा हूँ। कल मैंने बोला था कि मार्केट यहाँ से रिवर्सल लेगी, याद है ना सबको? यहाँ पे देखिए ये क्या हुआ, गेट, और ये क्या हुआ, सेट। इसके ऊपर लाइन लगा लो, जैसे यहाँ पे आए गो। ठीक है, ये तो खैर दिन ही खत्म हो गया, यहाँ पे दिन छोटा था। अगर मैं पांच मिनट में लेटेस्ट पे आ जाता हूँ, यहाँ पे क्या हुआ था देखिए, यहाँ पे ब्लैक कैंडल है, ब्लैक कैंडल का लो नहीं टूटना चाहिए, लो टूट गया तो छोड़ दो, लो टूट गया तो फिर सेलिंग और बढ़ेगी। ओके, जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये गेट गेट सेट गो था ना, तो ये गेट थी, पहली कैंडल गेट है, सॉरी मैं थोड़ा गलत बोल दिया, ये सेट है, और यहाँ जो ब्लू कैंडल आती है वो गो होती है। तो यहाँ पे देखिए ये अपनी जी एस एल वी बनी, मैंने क्या किया, जी एस एल वी के नीचे यहाँ पे लाइन मार दी, ठीक है, और क्या किया मैंने, जी एस एल वी के ऊपर एक लाइन मार दी, यहाँ पे एक लाइन मार दी। ओके, जब एक और दो कैंडल मैंने देखी कि भैया नहीं जा रही है, नीचे ही नहीं जा रही है, तो मेरे को क्या मिली है, गेट मिल गई। और ये वाली जो कैंडल थी ब्लू वाली, ये वाली, ये कौन सी मिल गई, ये सेट मिल गई। मैंने यहाँ पे एंट्री ले ली थी। अब आप कहोगे सर यहाँ पे तो हमारा पंबन जोन था। हाँ, पंबन जोन था तो क्या हुआ, दो बजे मैं उसकी इतनी फिक्र नहीं करता हूँ। गेट सेट गो कहाँ पे मिला, गो मिला यहाँ पे। तो इस केस में थोड़ा देर देर से मिला गो, बट जब भी गो मिला आपको, तो गो के बाद आपको कितना आ, मिला, यहाँ से निफ्टी है ना ये, निफ्टी में अस्सी पॉइंट मेरे ख्याल से कोई बुरे नहीं होते। और मैंने तो यहां से लिया था और नीचे से लिया था, चार लॉट लिए थे यहाँ से। अंडरस्टूड? किसी को कोई परेशानी इसमें? और example
अ, भैया get set get set go बोल रहे हैं तो आप गेट को तो आपने ब्लैक कैंडल बोला, बट जो सेट एंड गो को तो ये कोई कलर स्पेसिफाइज्ड कैंडल होगी या फिर like number of the candle होगी, like first second third something?
नहीं नहीं नहीं, इस इस स्ट्रेटेजी के अंदर गेट कैंडल जो होनी चाहिए वो एस एल वी होनी चाहिए,
ओके.
और जो सेट कैंडल होनी चाहिए वो कलर से मुझे कोई मतलब नहीं है, बट वो एक Candle होनी चाहिए।
Indices.
और वो अगेन एक G S L V but green side में, मतलब बाय साइड में।
ओके, पहले वाला फिर एस होगा ना गेट में?
हाँ हाँ, ये वाला, ये एस था सेलिंग साइड का होगा।
ओके।
तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ से मुझे रिवर्सल, एक अच्छा रिवर्सल, और आप मार्केट को समझिए, कभी भी अगर जी एस एल वी का लो टूटता है तो ये बहुत अच्छी कंडीशन नहीं होती है।
हाँ हाँ।
इस अगर ये तो ये कैंडल जब बंद होगी तो ये बन गया होगा, यहाँ पे एस एल रख के अगर आप शॉर्ट भी करते हैं तो भी कम से कम अच्छे पॉइंट्स देगा। ये समझ में आया?
ओके। हाँ जी हाँ जी।
एग्जाम्पल चाहिए और एग्जाम्पल चाहिए
सर बॉटम को आइडेंटिफाई कैसे करें?
दिखाएंगे।
आप आप बता रहे थे ना बॉटम।
बॉटम देखो कहीं भी बन सकता है, बॉटम का मैं वो नहीं करता। अगर आप यहाँ पे देखो तो मैं सेम चीज का वेट कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं इसको गेट मानता हूँ, ठीक है, क्योंकि इस वक्त में तो यही कैंडल लास्ट होगी, राइट।
Sir hmm.
तो इसको अगर गेट मानूंगा और इसका लो यहाँ पे मार्क करूंगा, ये सेट कैंडल भी मिली मेरे को, लेकिन गो कैंडल मिली ही नहीं। गो कैंडल कहाँ पे आएगी? जब इसका हाई टूट जाएगा। अगर कोई गेट के ऊपर एंट्री लेता है, सेट के ऊपर एंट्री लेता है, ऐसा लगने के चांस ज्यादा है, but there is a good, क्योंकि गो कैंडल कभी बनी ही नहीं, तो आपका गेट सेट गो, जब गो खत्म होगा तभी आपको एक अच्छा मूव मिलेगा, तो इसमें गो मिला ही नहीं, ठीक है ना। अब इस वाली कैंडल, क्योंकि अब देखिए अब दिन इस तरीके से चल रहा है ना, तो मुझे नहीं पता कि ये सबसे नीचे कैंडल है या ये, इस कैंडल पे अगर मैं सेम चीज ढूंढूं तो गेट ये हो गया, सेट ये हो गया, बहुत प्यारा कॉम्बिनेशन। गो का है, गो है ही नहीं।
Yes sir. Hmm.
ये गेट मिला तो यही तोड़ दिया, गेट मिला यही तोड़ दिया। इसमें क्या है, इसमें भी सेम चीज। अब देखिए जो मैं बता रहा हूँ वो सिर्फ यहाँ पे हुआ, इससे इसके अलावा कभी भी नहीं हुआ ना पूरे दिन में। और ये मैं क्यों बताने की आपको कोशिश कर रहा हूँ, दूसरी चीज जो अभी मॉर्निंग में मॉर्निंग कर रहा हूँ, अभी थोड़ी देर पहले हम लोग डिस्कस कर रहे थे, this candle का significance on a reference point बहुत ही ज्यादा होता है, एक टन का होता है, दो टन का होता है, बहुत ज्यादा होता है। This black G S L V, वो भी शेषनाग जी के ऊपर, क्या जो क्या होता है आंसर, ठोक दो, ठीक है। जिसने यहाँ पे ठोका होगा सुबह अच्छे खासे पॉइंट बनाए होंगे। It gives you confidence also. अगर इस कैंडल, ये कैंडल ग्रीन कैंडल होती या कुछ और कैंडल होती तो प्रॉब्लम होती। अभी यहाँ पे आपकी एंट्री बनती है, वो जीएसएलवी के नीचे आपकी एंट्री बन रही है, that means good points. Same चीज अगर मैं आपको बैंक निफ्टी में दिखाऊं, गेट सेट, इसमें सेट थोड़ा अच्छा नहीं है, बट गेट सेट गो, बहुत ज्यादा पॉइंट्स नहीं मिले, ठीक है। लेकिन अगर इसके नीचे भी आप एस एल रखो, एस एल नहीं गया, कुछ दे के गया, लेके कुछ नहीं गया। Do you think it works like this? Get set, body नहीं है, हाँ ठीक है, गेट सेट, इसमें गो नहीं मिला तो थोड़ा बहुत ही ऊपर गया, खास ऊपर नहीं गया। गेट सेट गो, लेकिन ऊपर ही नहीं गया इसके। चलो अच्छा एग्जांपल दिखाता हूँ आप लोगों को।
सर इसमें जस्ट यही चैलेंज रहेगा कि बॉटम कहाँ बनेगा वहाँ अच्छा ट्रेड मिलेगा, वो ही एक इसमें चैलेंज है, बाकी तो ठीक है।
कोई चैलेंज नहीं है इसमें। क्या है कि आपको विद लोएस्ट रिस्क आप कोई भी ट्रेड ले रहे हो ना, तो इसका फायदा क्या है कि रिस्क बहुत कम है। जहां पे रिस्क कम है, सेम चीज आप इसमें यूज कीजिए इसके लिए, स्विंग के लिए। देखिए होता क्या है, अगर आप समझो एक बात को, पांच मिनट में एक्यूरेसी बहुत कम होती है। जैसे जैसे आप टाइम पीरियड बढ़ाते हो, अभी जैसे ये मैंने बजाज फाइनेंस का इसके ऊपर मैं काम कर रहा था, क्योंकि कल परसों ये मेरी उसमें था, क्यों था, सेम चीज के लिए था। यहाँ पे अगर आप देखोगे, यहाँ पे अगर आप देखोगे जीएसएलवी बनी, ओके। अभी समहाउ बजाज फाइनेंस के अंदर हमारे शेषनाग जी रूट जाते हैं, वो नहीं आते हैं, बट अगर आप इसको समझोगे, ब्लैक जीएसएलवी बनी, गेट सेट और गो भी मिल गया। तो आपको क्या करना है, गो के ऊपर यहाँ पे लगा देना था सिक्स नाइन सेवन वन पे, और ये तो ओपन ही यहाँ पे हुआ, तो, तो बुक कर लीजिए जितना भी आपको चाहिए। और अगर नहीं भी बुक किया तो भी इसका लो हमारा एस एल रहेगा, वो भी अभी तक हुआ नहीं है, राइट। तो ये मिल ये मिल गया। स्पेशली फॉर इन्वेस्टमेंट, अगर आपको एक लंबे टाइम के लिए जाना है,
सर बीसीसीयूएसडी में करंट एग्जांपल है सर कुछ
सर एक सेकंड, मैं ये कंप्लीट करूं। ये देखिए, गेट गेट सेट गो, कितना मिला यहाँ से? सिक्स फोर हंड्रेड के आसपास हमने लिया, सिक्स टू हंड्रेड के आसपास। और बाकी आ, आप लोग बताइएगा मेरे को चेक करके कि आपने कहाँ कहाँ पे इस तरीके के एग्जाम्पल देखे।
Bank Nifty eleven thirty sir, कल का।
बैंक निफ्टी इलेवन थर्टी, हम्म बिल्कुल perfect example, perfect example. Wick तोड़, जब देखिए इसको समझने की कोशिश करते हैं ये क्या है, बन क्यों रहा है इस तरीके से। राजू जी एक मिनट आपका प्रश्न लेता हूँ, ऐसा हो क्यों रहा है? देखिए जब मेरी ये कैंडल बन रही है ना, ब्लैक जी एस एल भी बन रही है, तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे सेलिंग स्ट्रेंथ है। बट आप देखो तो मैं क्या कौन सी बात कर रहा हूँ, मैं जब ये ऊपर पत्थर मारा आपने, ये जब इस तरीके से कर्व हो रहा है ना, उसकी बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, आपकी स्ट्रेंथ थी, लेकिन अगली कैंडल जैसे ही, पहली बात तो इस कैंडल के अंदर भी वीक है, इसका मतलब यहाँ से रिजेक्ट हुआ, यहाँ पे लिमिट सेलर बैठे हुए, यहाँ से रिजेक्ट हुआ। रिजेक्ट होने के बाद दूसरी कैंडल इनडिसाइसिव मेरे को क्यों चाहिए, क्योंकि मैं जो बोल रहा हूँ रिजेक्ट हुआ वो उसको कंफर्म कर रही है। ये वाली जो कैंडल है ग्रीन वाली, ये कंफर्म कर रही है कि यहाँ से रिजेक्शन है। और जब ये ग्रीन वाली कैंडल यहाँ पे बन रही है, जी एस एल वी ब्लू यहाँ पे बन रही है, तो वो आपको ये कह रही है कि मैं now it is confirm कि जो बायर्स थे वो सब के सब अपने घर गए और जो सेलर्स है जो सेलर्स है सारे अपने घर गए और buyers will take control from you. ठीक है, इसके यहाँ पे एक वो रख लीजिए
सर ये टेन फोर्टी को स्टॉप लॉस हिट हुआ है ना, फिर टेन फोर्टी के कैंडल
ये वाली। सर इसके अंदर ये देखिए, ये कैंडल तो बहुत अच्छी है, इसके ऊपर तो आप बाय बनाओगे नहीं, राइट?
नहीं नहीं बाय उसके बाद में इनडिसिसिव कैंडल
हाँ, तो गेट सेट गो कहाँ बनी सर इसमें?
गो नहीं बना, लेकिन अगर सेट पे हम लोग करें इस पे ट्रेड तो
हाँ सर, that depends कि जो बंदा जितना आप रिस्क लेना चाहते हो, that's up to them, आप कितने रिस्क आपको चाहिए। कई बंदे हैं, मैं कहता हूँ आप गेट पे भी, आप गेट पे तो खैर ले सक ले नहीं सकते, या तो सेट पे ले लो या गो पे ले लो। जो सेट पे लेगा, अगर ऐसा नहीं लगा उसको दुगना या तिगुना प्रॉफिट मिलेगा गो वाले से।
तो it's up to you. अगर आपको लगता है आप गेट पे लेना चाहते हो आप गेट पे ले लो, आप सेट पे लेना चाहते हो सेट पे ले लो, गो पे लेना चाहते हो गो पे ले लो।
हाँ।
सर अंजलि मैम सिप्ला और ए बी बी देखने के लिए बोल रहे हैं।
अ, सर ये एस एल क्या रहेगा? एस एल अपना सेम सेवेंटी पॉइंट रख के चलें?
नहीं नहीं नहीं, इस कैंडल का जो लो रहेगा, मान लीजिए अगर कोई गेट पे यहाँ पे तो इसी कैंडल का लो आपको पकड़ना है या इसी कैंडल का लो, अगर ये इसके नीचे है तो, अगर ये इसके ऊपर है तो ब्लैक वाली कैंडल का लो।
हाँ। ओके। अ, सर अभी देखिए ये गो पे मैं बनाता हूँ इलेवन फोर्टी के बाद जो गो बन रही है उसके ऊपर मैं बाई करता हूँ तो एस एल मेरा इनडिसिसिव कैंडल रहेगा, राइट?
हाँ,
तो थोड़ा पॉइंट ज़्यादा नहीं हो जाएंगे sir? Like more than one fifty हो रहे हैं अपर का
नहीं नहीं नहीं, ठीक, मैं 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 वही कह रहा हूँ कि अगर ऐसा नहीं आप करना चाहते ना तो इसके ऊपर लाइन डाल दीजिए, सबसे सेफ एंट्री जो मिलेगी आपको, इसके ऊपर आप लाइन डाल दीजिए।
हम्म हम्म हम्म,
जब भी ब्लू वाली कैंडल बनती है तो आपको रेड वाली कैंडल के यहाँ पे रखना पड़ेगा। इसका आप ऊपर और नीचे, जो रेड कैंडल है इसके ऊपर और नीचे दोनों जगह आप लाइन लगा लीजिए। अगर ये वाली यहाँ पे बनती है तो यहाँ पे आप एंट्री लोगे और ये आपका एस एल रहेगा। कितना रहेगा इस केस में, मान लीजिए आप यहाँ पे एंट्री लोगे इसको सौ पॉइंट के आसपास का एस एल, तो आप देख सकते हो कि भाई इसमें सौ पॉइंट से ज्यादा बन रहा है, मैं इसको छोड़ देता हूँ।
थोड़ा ज़्यादा हो गया। Okay, got it.
तो
हालांकि ये
अ, भैया यहाँ पे,
हाँ,
या प्लीज।
ऐसे में एक क्वेश्चन है कि सपोज जो स्टॉक या कोई भी कुछ जो गिर रहा है <clears throat> वो हरी की पौड़ी बनाते बनाते गिर रहा है, तो भी हम लोग उसमें एंट्री ले सकते हैं क्या?
हम्म
अगर समझ लो ऊपर से ब्लैक जी एस एल भी बना रहे हैं लेकिन हरी की पौड़ी बन रही है आ, दो तीन, तो उसमें जरा रिस्की होगा ना ये ये एंट्री का।
हम्म This is very risky. What I'm telling you is one of the riskiest thing. Anjali दो मिनट रुक जा, तेरा माइक माइक नहीं चल रहा है क्या? दो मिनट रुक जाओ, मैं पढ़ता हूँ पीछे। What I'm trying to tell you here that this is one of the riskiest thing because what we are doing here, we are going against the trend.
Correct correct, वही उसी में हरी की पौड़ी अगर अभी जिसमें अभी इस केस में there is only one हरी की पौड़ी, अभी आ, कई बार ऐसा होगा कि दो तीन बन जाएगी, तो वो जरा अगेंस्ट the trend हो जाएगा।
And हाँ, absolutely. What I'm telling you here that this is totally a क्या बोलते हैं उसको, uh, वैसा वाला ट्रेड है जिसके अंदर की आपका रिस्क बहुत कॉन्ट्रा ट्रेड है, ये कॉन्ट्रा ट्रेड है।
कॉन्ट्रैक्टेड कॉन्ट्रैक्टेड।
बट वही है कि अगर आप लेना चाहो तो it's a good, यहाँ पे बहुत प्यारे प्यारे पॉइंट्स आपको मिलते हैं। आप एक काम कीजिएगा, ये सेशन होने के बाद इसको डे में डालिएगा और कम से कम पचास आप चेक करिएगा कि अगर आप यहाँ से उठाते हो तो आपको कहाँ, अभी क्या है देखिए यहाँ पे क्या है, अभी इस केस में क्या हुआ, संडे को यहाँ से वापस आ गया था हमारा बैंक निफ्टी, राइट। मान लो कि अगर यहाँ से भी ऊपर जाता और यहाँ तक आता मेरी एंट्री कहाँ बनी थी? मेरी एंट्री तो यहाँ पे कहीं पे बन गई थी, मैं तो यहीं पे ले लेता हूँ। अब मैं यहाँ पे क्यों लेता हूँ? क्योंकि मेरा एस एल भी बहुत छोटा है। अगर गया तो कोई टेंशन नहीं, अगर मिला तो सोचो कितना मिले। आइडियली क्या होता है, देखिए आपके हर ट्रेडर को देखना है कि उसका रिस्क क्या है। Now this is जो गेट सेट गो है, ये क्या है, ये थोड़ा सा इसके अंदर आपका रिस्क है लेकिन रिवॉर्ड बहुत ज्यादा है। अभी तक हम क्या सिखाते थे आपको कि जब भी आपका एक ग्रीन कैंडल जिसकी बॉडी सिक्सटी परसेंट से ज्यादा शेषनाग जी के ऊपर गई हो, उसके ऊपर अगर कुछ जाए तो आपको एंट्री लेनी है वन is to one के लिए, राइट। अगर मैं उसके ऊपर ही कायम हूं तो मेरी तो यहाँ पे एंट्री ही नहीं बनी थी बाय की। बट अगर कोई जीएसजी कर रहा है तो उसको कम से कम यहाँ से, अगर मान लीजिए यहाँ से भी किसी ने लिया हो तो यहाँ से यहाँ तक कितने पॉइंट्स मिल गए, let me check, one forty two points मिल गए। अभी जो मेरा टेन परसेंट ग्रुप है, that group is capable of taking more risk because you guys are into market for long time. I am not saying it is for everybody, it is for the people who actually you know want to learn and want to do it. एक लॉट से करके देखिए ना क्या जाता है, तीन चार हजार का तो लॉट है, उसमें क्या नुकसान होना है। So this is a behavior which you can understand on daily time frame as well as on five minutes, fifteen minutes, works with all the things. Especially with the, अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करते हैं तो ये तो सबसे बढ़िया चीज है। इससे इससे बढ़िया आप, मतलब मैं क्या कर रहा हूँ कि पहले मैं आपको यहाँ से रेस में चलना सिखा रहा था, यहाँ से, अब मैं आपको यहाँ से चलना सिखा रहा हूँ। तो ये जो एक्स्ट्रा वो है, इसके लिए एक्स्ट्रा रिस्क भी है। तो do it at on at your own risk बोलते हैं ना।
वेद भाई, एक अ, छोटा सा क्लैरिफिकेशन।
हाँ प्रसाद भाई।
हेलो वेद भाई, अभी देखिए इलेवन थर्टी वाला कैंडल हमारा गेट है, और ये जो इलेवन थर्टी फाइव वाला कैंडल है जहाँ पे हमें रिजेक्शन मिला वो हमारा सेट है, क्योंकि वहां से उसको you know support मिला और वहां से उसने रिजेक्शन लिया। और उसका नेक्स्ट कैंडल जो इलेवन फोर्टी वाला कैंडल है जिसने इलेवन थर्टी वाले कैंडल के हाई को ब्रेक किया है, so that becomes our go, है ना?
No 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 no. Go candle, either it has to be a G S L V or a candle which is closing body above the uh, G.
हाँ, okay, closing body above the G, okay. तो यहाँ पे आ, हमारा आ, जो ट्रेड ट्रिगर होगा वो ट्वेल्व थर्टी फाइव को ट्रिगर होगा, है ना?
Now, as I said, it depends. मैंने तो eleven thirty-five पे एंट्री ले ली थी with a S L of eleven thirty-five candle low.
अच्छा,
Sir then फिर वो चोर कैंडल में आपका एस एल हो गया होगा, वो टच किया है नीचे।
नहीं नहीं नहीं, ये इसका लो, ये जो इनडिसाइसिव कैंडल है ना, इसका लो मेरा एस एल था।
ओके।
ये
ओके। तो अगर इसके हिसाब से अ, वेद भाई, यहाँ ऊपर अगर हम जाते हैं से लेवल टेन थर्टी फाइव का जो कैंडल है, उसका नेक्स्ट कैंडल भी तो you know एक रिजेक्शन कैंडल है ना, तो अ, ये लॉजिक के हिसाब से वहां पे भी एक बाई बनना चाहिए था ना आपको, नहीं है?
कहाँ पे, कहाँ पे?
टेन थर्टी फाइव वाला कैंडल जो ब्लैक कैंडल है, हाँ, और उसका नेक्स्ट कैंडल में देखिए एक हैमर जो बना है जिसमें you know एक रिजेक्शन कैंडल है।
राइट।
हाँ, तो वहां पे भी सेम लॉजिक से बाई बनना चाहिए ना? नहीं है?
हाँ, मुझे ले लेना चाहिए था। अगर मैं होता तो मैं, मैंने नहीं लिया क्योंकि मुझे पता नहीं मैं उस वक्त क्या कर रहा था।
ओके। ओके।
यस, मैं मैं थोड़ा रिस्की एंट्रीज लेता हूँ। अगर मैं यहाँ पे होता सिस्टम पे तो मैं सिस्टम को अ, कितने पॉइंट्स देता, इतने पॉइंट्स दे देता, एटी पॉइंट्स दे देता,
ओके।
दिल बढ़ा करके।
ओके। वेद भाई, एक क्वेश्चन है मेरा, ये जो अ, हमारा पॉइंट जीरो के और पॉइंट फिफ्टी टू के ऊपर, यूजुअली ये मेरा ऑब्जर्वेशन है कि अ, जैसे आपने भी बताया था कि पॉइंट जीरो पे जब भी कोई कैंडल आता है तो वो थोड़ा टाइम वहाँ पे स्पेंड करता है, और, और अगर वहां से अगर ऊपर जाता है तो पॉइंट फिफ्टी टू तक जाता है। बट पॉइंट फिफ्टी टू पे जब भी जाता है, पॉइंट फिफ्टी टू से वो रिवर्सल ही होता है। मतलब मैंने ऐसे I don't know, may be ऊपर जाता होगा, बट मैंने जि, जितना उसको ऑब्जर्व किया है वहां से हमें you know वो नीचे ही आता है। तो ये तो वहां से हम लोग एक शॉर्ट कर सकते हैं कि अगर पॉइंट फिफ्टी टू पे अगर कोई भी you know trend line वहां पे टच होता है।
सर देखिए, अगर ये वाली कैंडल यहाँ तक गई तो आपका बावन यहाँ पे आ गया। अगर मान लीजिए ये कैंडल से नीचे आ जाती ऊपर जाने के बजाय, तो आपका बावन यहाँ पे होता।
करेक्ट।
तो ये एक वो है, ये बावन और सेवन एन। अभी तक जो मेरा हाई और लो सिस्टम को समझ में आ रहा है कि आपको ये समझ के करना चाहिए, ये बताता है। ठीक है, अभी क्या है कि मान लीजिए अब ये एक लो बन गया, ठीक है। अभी मुझे क्या, अगर ये छोड़िए, जब ये हाई है तो यहाँ पे कहीं पे लो होगा, तो मेरे को ये है कि जब ये नीचे आएगा यहाँ पे मैं थोड़ा सा संभल जाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे अब एक एक काम करते हैं, चलिए मैं, मैं ये यहाँ से रिप्ले करता हूँ।
आ, सर मैं चैट अभी नहीं पढ़ रहा हूँ, बस दो मिनट दीजिए, इस प्रश्न के बाद मैं चैट देखता हूँ। ठीक है, तो अभी ये लास्ट डे का हमें दिखाई दे रहा है यहाँ तक, जैसे ही हम फिफ्टी टू का है यहाँ पर है, राइट। अभी सिस्टम क्या समझ रहा है, सिस्टम इसको हाई और इसको लो मान के चल रहा है, वन जीरो यहाँ पे एन होगा, ये हाई और लो ये मार्क किए हुए सिस्टम। जब ये वाला दिन स्टार्ट होता है, ठीक है, अभी रिकंसाइल उसको कर रहा है, अपने आप को रिकंसाइल कर रहा है। फिफ्टी टू के उसके लिए अभी भी वहीं पर ही है, अभी तक भी इसने पॉइंट जीरो यहाँ पे बना दिया और फिफ्टी टू के यहाँ पे बना दिया। तो इसके ऊपर आप ट्रेडिंग कैसे करोगे, क्योंकि ये पूरी ये पूरी फ्लोटिंग है।
ओके।
अभी मेरे को ये समझ में आ रहा है कि इस वक्त में, इस वक्त के अनुसार ये जो एरिया है, this area is golden zone, तो ये यहाँ पे थोड़ा रुकना चाहिए ऐसा मैं मानता हूँ। और इसको नीचे कहाँ तक आना चाहिए, अगर मैं यहाँ पे कहीं पे शॉर्ट कर रहा हूँ इस वक्त में, तो मेरा मानना है कि कम से कम ये जो इंस्टीट्यूशनल जोन है यहाँ तक तो आएगा ही आएगा। यहाँ पे रिजेक्ट होगा नहीं होगा वो मुझे पता नहीं, लेकिन यहाँ तक तो आएगा ही आएगा। सो, ये चार्ट बंद होने के बाद you can not really see कि कहाँ पे था उस वक्त में।
तो अ, वेद भाई, अगर अगर एक ट्रेडिंग सेशन में अगर एक एक पॉइंट पे अगर पॉइंट फिफ्टी टू बना है या पॉइंट जीरो बना है, वो लाइव ट्रेडिंग सेशन में मूव भी हो सकता है ऊपर या नीचे।
यही मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि वो मूव होता है, वो मूव होता है, क्योंकि ये क्या होता है ना, ये ये बेस्ड ऑन the बार, ये कितनी बार को मैं यहाँ से यहाँ तक मानता हूँ।
ओके। ओके।
अभी भी सिस्टम के हिसाब से हम लोगों ने क्या किया है, जो एग्जिस्टिंग है, जैसे यहाँ से जब मैं गिरा, ठीक है, तो मेरे को ये था कि सेवन एन तक आना चाहिए, ये सेवन एन तक आया, लेकिन ये सेवन एन पे जब आ गया है, इसके बाद जो मैं ट्रेड देखूंगा वो बदल जाएगा, क्योंकि सेवन एन भी चेंज हो जाएगा, फिफ्टी टू के भी चेंज हो जाएगा। बट एटलीस्ट ये मेरे को कहाँ पे हेल्प करता है, ये मुझे यहाँ पे हेल्प करता है। जब यहाँ से इसने गिरना चालू किया है तब मुझे पता है कि ये सेवन एन अभी तो यहाँ पे है, जब तक ये यहाँ पे नहीं पहुंचेगा सेवन एन चेंज नहीं होगा, जब तक यहाँ पे नहीं पहुंचेगा फिफ्टी टू के चेंज नहीं होगा।
लेकिन सर ये जो सेवन एन और ये फिफ्टी टू के है, यहाँ से मैं अगर अ, दूसरी अपॉर्चुनिटी देखूं, पहुंच गया, तो मैं फिफ्टी टू के में शॉर्ट की देखूं या लॉन्ग की? शॉर्ट ही की मेरे ख्याल से ज्यादा बेटर रहेगी फिफ्टी टू के पास से अगर मैं अपॉर्चुनिटी ढूंढूं, क्योंकि मैंने यहाँ।
सर मैं वही कह, नहीं नहीं नहीं, आप समझ नहीं रहे।
जी जी बोलिए।
फिफ्टी टू के पे अगर आप शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी ढूंढते हैं, अगर एक बड़ी कैंडल आई तो फिफ्टी टू के ऊपर चला जाएगा, तो आप तो हवा में नजर।
हाँ हाँ हाँ,
ये कहाँ पे यूज होता है, ये कहाँ पे यूज, आप इसका यूज कर सकते हैं जब भाव बीचों बीच है,
बिल्कुल।
क्यों?
हाँ,
भाव बीचों बीच है आपका, ये भी फिक्स है, ये भी नहीं हिलेगा, और सेवन एन जो यहाँ पर है ये भी नहीं हिलेगा।
ओके, पॉइंट जीरो के पास हम इसे।
अभी अभी यहाँ पे ये भी फिक्स है और ये भी फिक्स है, ठीक है। अभी ये जब फिक्स है मेरे को क्या पता है, जब भाव मेरा जीरो से शुरू हुआ है तो जीरो क्या करेगा, रोकने की कोशिश करेगा, ऊपर गया तो भी यहाँ से अब ये पहली बारी में नीचे नहीं जाने दिया, ऊपर झटका मारा फिर नीचे।
यस। हाँ
यहाँ पे ये अभी क्या है, अगर जब यहाँ पे कहीं भी आप ट्रेडिंग कर रहे हो, यहाँ पे कर रहे हो, यहाँ पे कर रहे हो, यहाँ पे मार्क करके रखो कि यहाँ तक तो आएगा ही आएगा ना, सेवन एन तक तो आएगा ही आएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
उसके बाद सेवन एन, और जो मैं आपको बता रहा था ना कि वो आप आ, प्रसाद भाई, इसमें आपका उसका भी प्रश्न है कि जो हम रिवर्सल देखते हैं ना, रिवर्सल या तो टॉप से देखते हैं या बॉटम से देखते हैं।
हाँ भाई।
आप जो इस वक्त की बात कर रहे थे कि मैं यहाँ पे क्यों नहीं लिया था, उसका मेरा ये भी एक वो है रीजन है कि जब मैं इस तरीके का रिवर्सल देखूंगा ना, मैं कोशिश करूंगा वो सेवन एन के आसपास हो, तो एक बहुत ज्यादा बड़ा मजा आएगा।
करेक्ट। Okay okay. अच्छा, तो यहाँ पे सेवन वन अभी भी नीचे था, इसके लिए आपने वहाँ पे लिया नहीं होगा। ओके।
नहीं खैर मैं था नहीं सीट पे इसलिए नहीं लिया।
अच्छा। ओके।
यहाँ पे देखिए अब सेवन,
अच्छा वेद भाई, एक और एक और क्वेश्चन था।
हाँ बताइए।
अ, आपने आपने बताया था कि एक, अ, पंबन जोन जो होता है, जैसे एक ट्रेडिंग सेशन प्रोग्रेस होता है तो जैसे जैसे हमारा दिन बढ़ता है तो उसका पावर कम होते रहता है, तो towards the end of the day उसका पावर नील हो जाता है। लेकिन अ, वहाँ पे एक, एक कुछ ऐसे इंस्टेंसेस हुए हैं जहाँ पे मतलब प्रीवियस डे का पंबन जोन, मतलब आ, आज जब भी हम ट्रेडिंग सेशन देखते हैं, हम कल का पंबन जोन पे रेफर करेंगे, लेकिन उससे पहले वाला जो पंबन जोन तो बिल्कुल मायने नहीं रखता।
हम्म हम्म
बट you know वहां पे भी कभी कभी एक रिवर्सल या एक शिफ्ट हो जाता है, जहाँ पे ऊपर से नीचे आ रहा है तो वो पॉइंट पे रिवर्सल हो जाता है।
hmm
और इवन CD Zone भी, लाइक प्रीवियस डे का CD Zone भी अगर आप देखोगे तो से फॉर एग्जांपल हम एक दिन अगर पीछे जाए, से मई थर्टीएथ वाला, अगर आप चार्ट थोड़ा सा ड्रैग करेंगे इस तरफ, मैं मैं नहीं, अप्रैल थर्टीएथ।
नहीं वो मैं आपकी बात समझ रहा हूँ, लेकिन उसमें मैं आपको कहना क्या चाहता हूँ ना कि अगर मैं आपको बोलूँ कि भाई एक वर्ड ढूंढो ऐसी किताब में जिसमें दस पन्ने हैं, और एक वही वर्ड ढूंढो ऐसी किताब में जिसमें एक हजार पन्ने हैं, आप दोनों में से कौन सा काम करना प्रेफर करोगे?
<laughs> दस होने वाला। <laughs>
ठीक है, तो हर चीज जैसे अगर प्रीवियस डे का CD Zone जो है, मैं ये नहीं कहता कि वो बिल्कुल भी वो नहीं करेगा, क्योंकि CD Zone का मतलब क्या है कि वो हाई वहां पे कल उसका हाई था, हो सकता है आज भी वो किसी ना किसी उसमें करे, बट उसके होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है?
हम्म। करेक्ट।
मेरे ख्याल से इतनी प्रोबेबिलिटी नहीं है कि मैं अपना टाइम उसमें गवाऊं when compare to other things that I can do.
कोई भी दिन का क्लोज होता है, previous day close, day before previous day close, उससे पुराना दिन का क्लोज, हर क्लोज पे थोड़ा बहुत तो कुछ ना कुछ वो प्राइस मूवमेंट करता है। बट the thing is, मेरे को ये पता है CD Zone पे दस में से आठ बार मूवमेंट करता है, तो मैं CD Zone के ऊपर अपना ज्यादा फोकस रखूंगा। पिछले में मैं क्यों जाके देखूं? अगर पिछला CD Zone जो है या एक दिन पुराना या तीन दिन पुराना, वो एक बारी सौ में से एक बारी वहां पे कुछ ना कुछ होता है, मैं उसके ऊपर अपना टाइम नहीं डालूंगा।
Okay.
ठीक है सर, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि मैं वही काम करूंगा जिसमें इंपॉर्टेंस ज्यादा है जिसमें। चलिए सर, एनी अदर क्वेश्चन?
आ, हाँ, आ, वेद भाई, आपने आपका एक एक वीडियो में आपने Brahmastra दिखाया था जहाँ पे Market Profile का जो लेवल्स है, जो वैल्यू एरिया है और वैल्यू हाई और लो और आई बी का हाई और लो भी रेफरेंस हुआ था। वो फोर इसमें नहीं है, Brahmastra फोर पॉइंट वन में नहीं है क्या? वो अगले वर्जन में आएगा?
नहीं नहीं, वो थोड़ी मेहनत तो हमें भी करनी पड़ेगी ना, मैं भी तो करता हूँ, वो मेरी मेहनत थी। वो जब एक दिन पहले रात को मैं सारे वो डाल के रखता हूँ वहाँ पे।
अच्छा
आप सबको भी करना चाहिए।
अच्छा अच्छा, okay
अभी आज के आप संडे है ना, आज सैटरडे है, आप सभी को ये काम करना चाहिए। जो फ्री की जो चीज मिल रही है, काहे को छोड़ने का। जो भी आ, कोई आ, निफ्टी करता हो तो उसके लिए निफ्टी, और कोई बैंक निफ्टी करता हो तो उसके लिए बैंक निफ्टी। आप यहाँ पे जाइए, अरे भाई मेरा तो इतनी देर में O F A में जाइए, Market Profile में जाइए और वो सब लिख के रखिए आज ही, आपको कल काम आएगा।
okay.
ये देखिए जो मैं बोल रहा था ना, जो ये वाली कैंडल थी एक सौ तीस पॉइंट लिए अंजलि ने यहाँ से, जो ये कैंडल थी यहाँ पे दिल को कुछ कुछ होने लगता है कि ये जो है फोर्टी एट एट सेवेंटी, यहाँ पे कुछ होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ CD Zone है। ऑलरेडी मेरे दिल को पहले ही धक धक हो रही थी, पहले ही पता लग रहा था कि यार कुछ तो है यहाँ पे। और उसके बाद जब इस तरीके की चीजें दिख जाए, मजा ही आ जाए। Forty nine six thirty five इसमें बना लीजिए। फोर्टी नाइन क्या था, forty nine six thirty five,
Six thirty five.
Thirty five.
ये हो गया वी ए आई।
बस लिख भी दिया, अभी ये है। अब ये कल जब ट्रेडिंग शुरू होगी तो ये मेरे को हेल्प कर देगा कि भाई यहाँ पे मैंने ऑलरेडी ये रखा हुआ है। इतनी मेहनत तो बनती है ना। चलिए ये लोग लगा के रखता हूँ, मेरे को वैसे भी लगाना ही था, कल के लिए भी लगाना ही था, लोगों को भी पता लगे कैसे लगाना है। Forty nine one eighty five और लाइन लगा लेते हैं। V A low forty nine one eighty five. बस अब देखना कल इन्हीं लाइनों में घूमेगा, इन्हीं लाइनों का मोहताज होता है बैंक। ठीक है जी। आ, हाँ सॉरी, अभी ना थोड़ा सा यहाँ पे पढ़ लेता हूँ। देखिए इतने सारे लोगों को तो काम आ गया, बेचारे छोड़ के भी चले गए। चलिए कोई नहीं। आ, अंजलि का क्या माइक खराब हुआ है क्या? We can keep an eye on A B.
नहीं सर, उनका टूथ एक्सट्रैक्शन हुआ है तो आज बात नहीं कर पाएंगे।
हाँ sorry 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 sorry.
आज सिर्फ बोला है एनालिसिस करेगी, बात नहीं करेगी।
<laughs>
Ravi sir, Ravi sir जिसको भी भड़ास निकाल दिया निकाल सकते हैं आज। अंजलि
<laughs>
अंजलि मुड़ के कोई जवाब नहीं देगी।
टेक्स्ट तो कर सकती है ना।
चैट पे दे सकती हैं भैया।
हम हम पढ़ेंगे नहीं chat.
हमें हमें पढ़ना नहीं आता।
अंजलि वो भी आप मैसेज करके बता दो, बोल के मत बताओ। बोल रही है स्टॉक बताना बंद कर दूंगी मैं।
Sorry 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 sorry.
Anjali जी आप महान हो, ऐसा काम मत किया करो।
बहुत बड़ा थ्रेट, बहुत बड़ा थ्रेट दे रही है।
चलिए एबी भी अच्छा कैंडिडेट है, यहाँ से घूम सकते हैं। देखिए सेम चीज हो रही है जो हम बात कर रहे हैं, बट मैं इस सिनेरियो को शेषनाग जी के नीचे देखता हूँ ना तो और मुझे दिल को मेरे एकदम ठंडक सी पड़ जाती है। एबीबी अब यहाँ पे देखिए गेट सेट गो, इसके ऊपर ले लेना चाहिए था, सिक्स सिक्स टू टू पे ले लेना चाहिए इसी के अंदर। चलिए ये तो अभी ये करंट है, ये पास्ट है। गेट इसके अंदर सेटअप इसको बना लो या किसी को बना लो, लेकिन इसके ऊपर एक लाइन खींच दो। जब तक ऊपर नहीं जाएगा तब तक वो ट्रेवलिंग नहीं शुरू करेगा। लेकिन गो कहाँ पे मिल गया, यहाँ पे मिल गया गो, लगा लो इसके ऊपर लगा लो या इसके ऊपर। हम कब लेते हैं गो बनने के बाद, जब उसके ऊपर कुछ निकलता है, तो उसके बाद एक ही बारी निकला और निकल गई। अब आपने इसने जहां मर्जी आपने पकड़ लिया तो पता तो था कि ऐसा होगा, राइट। यहाँ पे नहीं हुआ।
सर अंजलि जी का एक स्टॉक है कोटक बैंक।
आप कोटक की सर याद नहीं।
भैया कल इसका चार्ट, कल ए बी वी का चार्ट शो नहीं कर रहा था ट्रेडिंग व्यू पे, बोला था नो डेटा फाउंड।
हम दोनों ने जहां सिलेक्ट किया था ना, एग्जैक्ट वही स्पॉट पे है अभी, डिमांड जोन पे, और उसका रिजल्ट बहुत अच्छा आया है।
अर्निंग।
आ गया है सर, रिजल्ट आ गया है।
अच्छा अच्छा। लेकिन सर इसमें क्या है ना, इसका जो क्लोजिंग हुई है ना वो इसके नीचे हो गई है। खैर कोई भी आपका स्ट्रेटेजी कोई भी हो,
हाँ नीचे वीकली पे ओपन करके इसको देख लो सर।
स्ट्रेटेजी कोई भी हो, वो ये सब न्यूज को हैंडल नहीं कर सकते। सर मेरे को तो यहाँ पे भी नेगेटिव
और पीछे जाओ, पीछे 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 पीछे, चार्ट देखो, चार्ट।
चार्ट देखो चार्ट।
और पीछे। हाँ, और बाइंग अलर्ट अपना है ना जो,
अच्छा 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 हाँ।
वहाँ हॉरिजॉन्टल लाइन बनाओ, मिल जाएगा।
इस इस एरिया में ये बाइंग अलर्ट मैंने क्यों नहीं हटाया पता है? वो खरीद लो जी बेच दो जी हटा दिया मैं, अरे तो उसके ऊपर क्लास देनी थी, भूल ही गया।
हाँ
ये वाला मैंने इसलिए नहीं हटाया क्योंकि ये हमेशा काम करेगा, ये जो लाइन है ना आपकी हमेशा ही काम करेगी। अब ओ अप्रोचिंग।
आ गया ना।
हम्म। चलो अच्छा है सर, इसमें कुछ हो जाए मेरा। मैं तो यहाँ पे खरीदा होगा ये बेचारा, यहाँ पे कहीं खरीदा था और वहीं पे ही मैंने इसको बेचा वापस। दो साल में कुछ भी नहीं कमाया इससे।
अ, वेद भाई ये थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे ये कॉन्सेप्ट क्या है? तो
कौन सा कॉन्सेप्ट सर?
ये ये जो आपने बोला ना अभी ये हम हमारे बाइंग लेवल पे आया है।
सर ये मार्केट में ना ये आइडेंटिफाई करता है कि कहाँ पे एक बाइंग लेवल अच्छा है, तो ये जब भी अलर्ट आता है खुद ही दे देता है, यहाँ यहाँ से बाइंग अलर्ट है, इसके ऊपर जाएगा तो आप खरीद के रख सकते हो। ये कोई एस एल नहीं देता, कोई कुछ नहीं देता, सिर्फ एक जैसे वो बोलते हैं ना मार्केट सेंटीमेंट,
ओके।
वो बताता है कि मार्केट सेंटीमेंट अब इसके अच्छे हैं, ये ऊपर जा सकता है। अगर आप इसको कुछ देख रहे हो तो।
अच्छा वेद भाई एक और बात पूछना था। जैसे अभी आ,
उससे पहले उससे पहले ये वाला एग्जांपल दिखा देता हूँ फिर।
हाँ हाँ सर।
ये देखिए, G S L V go set go. मैं तो बोलता हूँ कि आप यहीं पे एंट्री बनाओ, ऐसी में थोड़ा सा रिस्क है आपका। कितना रिस्क है, मैं कितना मांग रहा हूँ? ये
बीस रुपए का रिस्क होगा।
वन पॉइंट सिक्स सेवन का रिस्क आप ले रहे हो और आप कहाँ तक जा रहे हो। और अभी तो पार्टी तो अभी शुरू भी नहीं हुई है, पार्टी तो यहाँ पे शुरू होगी। दस परसेंट देगा ये, कौन सा है सिप्ला? कंफर्म, ये कंफर्म कर दिया इसने, हर की पौड़ी बना दी, जी एस एल भी बना दिया। यहाँ पे क्यों रुका हुआ है? क्योंकि यहाँ पे हमारे शेषनाग जी है, वो भी बन गया ये वाली कैंडल के ऊपर, तो ये भी बन गया। अभी देखिए प्रॉब्लम क्या थी कि अगर प्रॉब्लम नहीं थी, जो हम पहले जो सेफ लोग हैं, सेफ ट्रेडर है, मैं आज भी उनको भी यही कहता हूँ कि भैया आप यहीं पे ही लीजिए, इसके ऊपर एंट्री लीजिए, यहाँ पे एस एल रखिए। ये किसके लिए वैल्यू ऐड करेगी जो मैंने आज बताया है, जिस बंदे को अभी यहाँ आपने यहाँ पे एंट्री लिया, यहाँ से यहाँ तक का प्रॉफिट आपका है, अगर आप ये रिस्क ले सकते हो तो। ऐसे ही मत लेना, पहले पेपर ट्रेड करना और पहले देखना पास्ट में जाके चार्ट्स को जाके देखना कि वाकई ऐसा होता है या नहीं। मुझे दिख गया इसलिए बता रहा हूँ ये।
तो रिजेक्शन कैंडल का नेक्स्ट कैंडल पे ट्रेड ले सकते हैं और रिजेक्शन कैंडल वाला लो उसका एस एल रहेगा, है ना वेद भाई?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
अच्छा वेद भाई, एक क्वेश्चन था अभी।
ठीक है। अब हम्म,
अ, देखिए जैसे निफ्टी ऑल टाइम हाई पे है, ठीक है, लेकिन निफ्टी फिफ्टी के कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जो you know Nifty you know तो अपना हाई नहीं बनाए हैं, जैसे you know H D F C bank हुआ या इंफोसिस हुआ या कोई रिलायंस हुआ, जो मेन कंट्रीब्यूटर्स हैं जिसका वेटेज निफ्टी फिफ्टी में बहुत ज़्यादा है, तो उनको अभी बाई करना ठीक रहेगा क्या? म- मतलब क्योंकि मार्केट ऑल टाइम हाई पे है और ये ये कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे हैं इस रैली में, तो क्या आगे इनका एक रैली आ सकता है?
सर मैं एक ही चीज में बिलीव करता हूँ कि जो भी हो रहा है ना, निफ्टी फिफ्टी क्या है, या जो निफ्टी फिफ्टी जो हम बोलते हैं कि ट्वेंटी टू के ट्वेंटी थ्री के पे पहुंच रहे हैं, वो क्या है? That is only average of fifty stocks, right?
Correct.
Fifty stock तो पूरी मार्केट नहीं है ना, इसके अलावा जो चार हजार स्टॉक है उनकी अपनी दुनिया है।
करेक्ट।
तो अगर कोई, अगर निफ्टी फिफ्टी, अगर आपका निफ्टी फिफ्टी अपना हाईएस्ट पे पहुंच गया है और कोई स्टॉक है उसकी स्टोरी अलग है, वो यहाँ पे काम कर रहा है, वो उसका मर्जी है, वो यहाँ तक आएगा अगर उसके अंदर कुछ दम होगा तो, फंडामेंटल अच्छे होंगे, कोई टेक्निकल बन रहा होगा, कुछ अ, अगर उसके अंदर स्थिति होगी तो वो आएगा। इनफैक्ट अगर इसमें दम होगा तो ये यहाँ से फाड़ के भी ऊपर चला जाएगा। इसको निफ्टी फिफ्टी ने टॉप बनाया उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। It is just a, मैं क्या बोलता हूँ, ग्लिम्स है कि आप अगर गेस करना चाहते हो मार्केट कहाँ चल रहा है तो निफ्टी फिफ्टी देख के पता लग जाता है। बट अगर कल अंजलि मैम ने एक शेयर शेयर किया था, शेयर शेयर किया था, वो पता ही नहीं कितने सालों से सिर्फ अपर सर्किट ही मार रहे हैं। अभी बैंक निफ्टी आया, सॉरी निफ्टी आया, टॉप लगाया, बॉटम लगाया, सब कुछ लगाया, उस स्टॉक को कोई मतलब ही नहीं है। डफ एंड डफ है सिर्फ। <laughs> ऐसी रुचि सोया का देखा था आपने, सिर्फ अपर सर्किट मारता चला गया था। तो क्या जिस दिन मार्केट नीचे गिरी थी अपर सर्किट उस दिन भी मारा था ना। तो देखा जाए इन आपस में कुछ नहीं है। कोई भी एक अच्छा स्टॉक जिसका बेसिक अच्छा है, जिसका फंडामेंटल अच्छा है, और जैसे जब पवन सर ने उस दिन अपने को सिखाया था पी रेशो कम है, या जो उन्होंने दस चार चीजें सिखाई थी, अगर वो अच्छा है किसी भी ऐसे स्टॉक का और वो आपको बॉटम पे मिल रहा है, आंख बंद करके खरीदना चाहिए, क्योंकि वो ऊपर आएगा ही है।
ओके।
चलिए गेट सेट गो ने एक और दस परसेंट का टारगेट दिया है। ये जो मैं दिखा रहा हूँ ना, ये सब बैकएंड है, ये बैकएंड में काम करना कोई बड़ी बात नहीं है, आप कीजिए। मैंने आपको दे दिया ये टूल, इसके ऊपर काम कीजिए। हाँ अरुण सर बताइए सर, क्या प्रश्न है आपका?
सर एक अ, छोटा सा सवाल था। Market Profile में आपने कहा था जो ऑर्डर फ्लो के बेसिस पे हम लोग स्टॉक्स पे भी एंट्री बना सकते हैं। तो अ, मेरा सिर्फ सिंपल सवाल था जी, इंट्राडे पे क्या हम लोग ऑर्डर फ्लो के थ्रू स्टॉक्स में देख सकते हैं कितना वॉल्यूम बढ़ रहा है, कम हो रहा है?
हाँ सर बिल्कुल। इंट्राडे इनफैक्ट अगर आपने वो सीरीज देखी हो तो there is one,
हाँ, मैंने देखी है सीरीज।
उसके अंदर मैं एक बात करता हूँ ट्रेंड राइडर की।
जी।
अभी कोई होगा तो मैं दिखाता हूँ, अगर ट्रेंड राइडर में आता है। अभी ये देखिए, जैसे ये आज की बात है, कहाँ पे ऑर्डर फ्लो कहाँ पे हेल्प करता है, यहाँ पे क्या हो रहा है, हम लोग यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहे हैं, राइट।
जी सर।
लेकिन इस कंसोलिडेशन में आप देखोगे सिक्स वन थ्री के प्लस सिक्सटी फाइव के प्लस, इसमें से कितना माइनस किया, फोर्टी फाइव और फिफ्टी फाइव, ये तीन सौ के का माइनस है, मोटा मोटी लगा रहा, इतना मैथ नहीं लगा रहा। और ये सात सौ के का प्लस है। ये कंसोलिडेशन सिर्फ किस लिए हो रहा है, टाइम करेक्शन हो रहा है, अभी हल्का सा नीचे आके भागेगा ऊपर। तो ये मुझे देख के पता लग रहा है अभी इसके अंदर मैं कोई डरूंगा नहीं, अगर मेरी कोई पोजीशन वगैरह तो ये ऐसे हेल्प करते हैं।
जी सर।
अपार्ट फ्रॉम that आप कोई भी एक स्टॉक बताइए मेरे को जो स्टॉक अच्छा भागा होगा फ्राइडे को।
ओके। आर ई सी है, पी एफ सी भी है, पी एफ सी वाला आर ई सी भी है।
पीएफसी पीएफसी में दिखाते हैं कि अगर हमारे पास ये है तो क्या पता लगता है उसका।
जी।
अगर मैं यहाँ पे पाँच मिनट में तो सर अभी ये ऊर्जा वगैरह आ गया तो मैंने थोड़ा कम कर दिया, हालांकि ये चार्ट मेरी आंखों से हटेगा नहीं, पूरे दिन नहीं हटता है।
ये देखिए यहाँ पे साफ पता लग रहा है, ये पहली जो कैंडल है, पहली कैंडल पे तो सेटल हुआ, फोर फोर्टी टू का आपका भाव आया, राइट। डेल्टा, ये डेल्टा भी बढ़ रहा है, भाव भी बढ़ रहा है, डेल्टा भी बढ़ रहा है, भाव भी बढ़ रहा है, डेल्टा भी बढ़ रहा है, भाव भी बढ़ रहा है।
जी सर।
यही चीज हम देखते हैं कि डेल्टा और वो अगर डाइवर्जन आएगा कहीं पे, जैसे यहाँ पे देखते हैं, अभी यहाँ पे कितना आया, एट वन नाइन के का यहाँ पे डेल्टा आया, ठीक है। इसके बाद आप ये अगली कैंडल देखिए, अगली कैंडल ऊपर तो जा रही है आपकी, ऊपर तो गई है, लेकिन डेल्टा कहाँ है, कम हो गया उससे, डाइवर्जन हो गया, डाइवर्जन हो गया।
कम हो गया सर।
तो इसका मतलब क्या है कि ये, ये जो जहां से डाइवर्जन चालू हुआ है इसके नीचे जाएगी तो थोड़ा सा है कि यहाँ पे रुकेगा, भाव रुकेंगे यहाँ पे। ये देखिए उसके बाद जो अगली कैंडल आती है वो तो वैसे ही चोर कैंडल है। चोर कैंडल क्या बोलती है, मेरे ऊपर नीचे लाइन खींच दो, जिस तरफ भाव निकलता है वन is to one आपको दे दूंगी, दे दिया वन is to one. ये तो पूरा मस्त है, यहाँ से आप देख के पूरा पता लगा सकते हो।
जी सर।
और अगर इस पे लाइन रखी होगी आपने फोर एटी नाइन, ये तो सर इसमें तो बहुत बड़ा लॉट है। फोर एटी नाइन पे अगर आपने शॉर्ट किया और यहाँ पे कहीं कवर कर लिया दस पॉइंट थ्री एफ सी में, तो बल्ले बल्ले।
जी सर।
ये तो आपको पूरा, और ये ऐसे ही नहीं भागा, आपको एक और चीज यहाँ पे दिखा देता हूँ। चलिए, मुझे नहीं पता ये कौन सा दिन है, बीस मार्च का दिन है। कभी भी आप देखिए हैमर तो बनता है, दुनिया हैमर पे काम करती है, राइट, कोई कोई बड़ी बात नहीं है। हैमर के अंदर ये पॉजिटिव आपको जब भी डेल्टा दिखे, रेड कैंडल है ना, क्या चोर कैंडल है ना ये,
जी जी, ये चौक अंदर है।
और चोर कैंडल कहाँ पे बनी है, बॉटम में।
बॉटम।
दुनिया कुछ भी कहे ये आपको पता है, फर्राटे से जाएगा।
जी सर।
अभी इसमें क्या है कि अगर ये मैं O F A में नहीं देख रहा होता तो मैं एक नॉर्मल किसी भी बंदे की तरह देख रहा होता कि जो आपका प्राइस एक्शन वाले बंदे होते हैं वो क्या करते हैं, हैमर बन गया हैमर के ऊपर ले लो। मेरे पास अभी फर्क कहाँ पड़ेगा, वो बंदा एक लॉट लेगा यहाँ पे, मैं यहाँ पे चार लॉट लूंगा। क्यों? क्योंकि मेरा मेरे को बहुत क्लियर है कि ये जहां पे है, जिस तरीके से बन रहा है, six fifty K in a hammer is a very good thing, it is not like a normal hammer.
Ji sir.
ठीक है सर, यहाँ पे देखिए ये क्या हो रहा था, यहाँ पे कंसोलिडेट हो रहा था ना। आप कभी भी ऐसा कंसोलिडेशन जब होता है, कंसोलिडेशन को मार्क करो और मार्क करके यहाँ पे निकला है, यहाँ पे राइट, यहाँ पे मार्क कर लो। जैसे मैंने अभी उसके अंदर जमा घटा किया था ना, आप इसमें जमा घटा कर लो कि यहाँ तक पॉजिटिव कितना डेल्टा है और नेगेटिव कितना डेल्टा है, वो आपको बता देगा किस साइड भागेगा और कितना भागेगा।
जी जी। जी सर।
ठीक है sir, any other question?
Sir और एक छोटा सा था सर, इसका कुछ कूपन कोड वगैरह आप लोगों के पास होता है क्या? तो मैं इसका सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहा था, तो कुछ discount वगैरह अगर मिलता तो।
Sir इस पे तो कभी कभी डिस्काउंट आता है। मैंने दिवाली पे खरीदता हूँ मैं इसको एक साल के लिए। दिवाली पे कितना आता है मेरे ख्याल से फिफ्टी परसेंट पर कम था, फिफ्टी परसेंट के आसपास था।
ओके।
और पंद्रह अगस्त का मुझे पता है कि आता है। उसके अलावा अगर दस पंद्रह परसेंट का चाहिए हो तो आप बता देना, मैं किसी से पूछ के बता सकता हूँ। मैं डायरेक्ट इनके साथ डील नहीं करता हूँ। अगर आपको चाहिए तो आप बता देना, मैं पूछ लूंगा।
ओके। हाँ सर, ये स्टॉक्स के लिए काफ़ी अच्छा है, तो मतलब बहुत सारी चीज़ें बैंक निफ्टी निफ्टी के लिए इसमें एक कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है साथ में, मतलब ये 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 देखने के बाद ऑर्डर फ्लो से।
बिल्कुल सर, ये तो मैं मुझे तो कई बार ऐसा लगता है कि ये एक मस्ट कर देना चाहिए गवर्नमेंट को ना, कि जो भी ट्रेडिंग करेगा उसको ये आना ही चाहिए। नहीं Sir, अच्छा काम, बहुत अच्छा काम।
जी sir. Thank you sir, thank you sir.
Welcome sir. Xiaomi two zero one nine sir बताइए क्या प्रश्न है आपका? Xiaomi two one zero nine one one sir क्या प्रश्न है आपका?
Hello sir. Hello.
हाँ हेलो सर।
अ, सर ये प्राइस एक्शन जो आ रहा है आपका higher low lower high, lower low lower high, ये बहुत देर के बाद आता है।
हम्म।
ये लाइव में आता है तो अच्छा रहेगा सर।
हाँ
और एक अ, दो तीन क्वेश्चन थे मेरे जो भी नहीं नहीं लाइव में नहीं, जो इमीडिएटली आना चाहिए ना सर, कि अगर हायर हाई लगाए तो वो लोगों।
सर, लाइव में ही आ जाता। अच्छा इमीडिएटली सर, इमीडिएटली क्यों नहीं आता? उसका रीजन होता है, उसका रीजन ये होता है कि अगर मैं हायर हाई एक मान लीजिए इसको अभी यहाँ पे ये गया,
हाँ हाँ
ठीक है, यहाँ पे अगर मैं हायर हाई बोल दूं और वो हायर हाई हायर हाई ना निकले, और अगर मैंने इसको हायर
हाँ हाँ। हाँ जो ब्रेक होने दो ना सर, ब्रेक होने दो, वो अगर ऊपर शिफ्ट हो जाएगा ना।
नहीं नहीं सर नहीं ना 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 ना, वो हम क्यों नहीं करना चाहते, क्योंकि अगर हायर हाई मान लो मैंने इसको यहाँ पे बोल दिया, इसके बेस पे अगर मैं अ, कोई ट्रेडिंग करता हूँ और उस ट्रेडिंग में कुछ गलत जाता है, तो उसके बनिस्पत मैं यहाँ पे ट्रेड ना करूं जब तक कि मेरे को पूरा कंफर्मेशन ना हो जाए कि हायर हाई ये है।
हाँ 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 हाँ।
सर हम यहाँ पे ट्रेडिंग करने बैठे हैं, पैसा कमाने बैठे हैं, चाहे ट्रेड ना मिले कोई टेंशन नहीं है, लेकिन जब
नहीं एग्जैक्टली एग्जैक्टली बराबर है।
तो मेरी फिलोसफी मेरी फिलोसफी ये कहती है सर कि चाहे अ, एक सेकंड, चाहे चार ट्रेड निकल जाए कोई टेंशन नहीं है, दिन में सिर्फ एक ट्रेड लो जिसमें कि पैसा आ जाए।
अ, और एक क्वेश्चन था सर। अभी मैं
हाँ सर बताइए।
अभी मैं मीटिंग जब चालू हो तब से सुन रहा हूँ, ये गेट सेट गो का जो फॉर्मूला है लोगों को समझ में नहीं आ रहा था।
हम्म
अगर ये चार अगर आप जोन अगर डिफाइन करोगे, यानी rally based drop formation, drop based rally और बुलिश एंगल्फिंग और बेरिश एंगल्फिंग, ये भी अगर आइडेंटिफाई हो जाते हैं या आप लोगों को सिखाते हो तो ये ट्रेडिंग इजीली कर सकते हैं लोग, क्योंकि उनको समझ में नहीं आ रहा है कि गेट सेट गो कैसे करने का है।
हम्म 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 हम्म। सर सर आपको कैसे पता कि उनको समझ में नहीं
नहीं नहीं, अभी जो क्वेश्चन मैं सुन रहा हूँ ना मीटिंग से चालू जब से हुआ है तब से, तो सभी वही क्वेश्चन पूछ रहे थे।
आता? सर मेरे पास मेरे पास ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो जीरो पर हैं, मेरे पास ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो पॉइंट टेन पर है, और ऐसे भी है जो फिफ्टी टू के पर है।
नहीं एग्जैक्टली।
कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिनको मैं जीरो से सिखा रहा हूँ। प्रश्न होना और प्रश्न पूछना वो तो अच्छी बात है ना सर, किसी को एक बारी में समझ नहीं आता।
नहीं नहीं, उसको मैं सबको पॉजिटिवली बोल रहा हूँ कि ये ये अगर वो सीख जाते हैं तो उनको बेनिफिशियल रहेगा, ऐसे मैं बोल रहा हूँ।
वो सीख जाएंगे सर जब एक बार करेंगे। देखिए अगर मैं आपको अ, आज ही बी एस बी कैसे चलती है, एफ एस बी कैसे चलती है सिखाऊं तो शायद एक दिन में आप भी नहीं सीख पाओगे, और उसको आप करोगे, थोड़े दिन फॉलो करोगे तो आएगा, क्यों नहीं आएगा।
हंड्रेड परसेंट आएगा। हंड्रेड परसेंट आएगा।
एक्चुअली एक्चुअली सर क्या होता है ना कि देखिए अगर आप मेरे को पहले मैंने क्या सोचा था ना कि मैं उसको मार्क ही कर देता हूँ या कुछ अलग तरीके से उसको शो कर देता हूँ कि मैं यहाँ पे इस तरीके का ढूंढ रहा हूँ।
एग्जैक्टली। हम्म
इनफैक्ट ये सेशन होने से इनफैक्ट मैंने इसके ऊपर वीडियो भी बनाया, उससे पहले मैंने यही सोचा था कि क्यों ना मैं इसको जिस तरीके से हर की पौड़ी मार्क करते हैं इस तरीके से कुछ मार्क।
हाँ
लेकिन सर देखिए क्या
हाँ, वो तो फेयर वैल्यू गैप है। हाँ।
प्रॉब्लम कहाँ पे होती है कि अगर आप टू मच ऑफ फीडिंग करते हो ना, उसमें भी देखो इसमें क्या है, ट्रेडिंग में क्या है, आपको दिमाग लगाना।
हम्म
अगर आप, मुझे ये लगता है कि अगर आप बेसिक चीज पे भी दिमाग नहीं लगा पा रहे हो ना, मतलब फिर आपके लिए वो चीज नहीं है।
हम्म, बराबर। Exactly exactly.
और किसी को समझने के लिए एक क्लास काफी होती है, किसी को समझने के लिए दो क्लास काफी होती है। अभी तो मैं ऐसे स्टूडेंट्स को भी जानता हूँ जो Brahmastra भी सीख रहे हैं अभी तक।
अरे बाप रे।
ठीक है, तो it is like मैंने आपको क्या किया, मैंने आपको एक आइडिया पिच किया है, आप उसके ऊपर पहले काम कीजिए, एक बार कीजिए, दो बार कीजिए, दस बार कीजिए। और इससे अगर मैं चाहूँ तो, जैसे अभी मैं चाहूँ तो अभी स्टॉक का नाम भी दे दूँ, मैं तो आपको नहीं दे रहा, मैं तो आपको बोल रहा हूँ कि भैया जाओ और ढूंढिए इसको, यहाँ से डालिए डे में और ढूंढिए।
हम्म हम्म हम्म,
क्योंकि जब तक आप खुद मेहनत नहीं करोगे ना,
बराबर है। हम्म हम्म,
दो फर्क होता है सर कि या तो मैं आपको एक नौकरी करने का वो बताऊं कि भाई कहाँ पे नौकरी मिलेगी, कैसी नौकरी मिलेगी, नौकरी करके आप करोगे क्या, रोटी तो खानी है।
<laughs> बराबर है।
दूसरे तरीका पॉलिटिशियन क्या करते हैं, ले भाई तू रोटी खा ले,
हम्म हम्म हम्म,
ठीक है, तो मैं वो दूसरे वाले में नहीं जाता, मैं पहले वाले में जाता हूँ कि अब मैंने जितनी मेहनत करनी थी कॉन्सेप्ट बनाने पे मैंने की, अब आप कीजिए बाकी की।
बराबर है। हम्म हम्म बराबर है। और sir एक था,
ठीक है ना sir, I do understand. हाँ सर।
हेलो, ये जो जोन प्लॉट हो रहा है, अंगद का पाव लक्ष्मण रेखा, अगर वो पूरी कैंडल अगर आप कंसिडर करोगे ना तो अच्छा रहेगा, ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि मेरा ट्रेडिंग एक्सपीरियंस ये बता रहा है, क्योंकि मुझे भी एटीन प्लस इयर्स हो गए कि मैं ट्रेडिंग कर रहा हूँ।
हम्म हम्म
तो ये जोन जोन अगर आप पूरी कैंडल लोगे ना तो most of the time hundred में हंड्रेड में से नाइन्टी परसेंट टाइम वो जो हाई को टच करके भाग जाता है, बहुत कम बार वो नीचे आता है जोन के अंदर।
हम्म
अगर वो पूरी कैंडल आप, अभी ये पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट है, पीओआई है जो आप जोन प्लॉट कर रहे हैं, बराबर।
हम्म Right right right.
हाँ, ये पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट है। अगर ये जो मैंने फॉर्मेशन जो बोला था ना, इसलिए बोला था कि रैली बेस्ड ड्रॉप या ड्रॉप बेस्ड रैली या बुलिश एंगल्फिंग या बेरिश एंगल्फिंग, ये आप ऐड कर लोगे ना तो बहुत इजी हो जाएगा लोगों को ट्रेड करने के लिए।
हाँ
ये मेरा सजेशन था, बाकी कुछ नहीं।
सर पहले पूरा कैंडल ही मार्क होता था सर, ये अपडेट करके ये हुआ है सर।
हाँ ठीक है सर।
आपने मुझे
सॉरी,
हाँ हाँ
बताया था कि वैसे पहले पूरी कैंडल ही मार्क होती थी।
हाँ सर, पूरी कैंडल ही मार्क।
अगर हाँ कैंडल मार्क हुआ ना तो लोगों लोग प्रिपेयर्ड रहेंगे कि अभी जोन जोन में आ रहा है। बहुत से बहुत बार मैंने देखा है कि वो हाई को टच करके भाग जाता है, नीचे आता ही नहीं है।
राइट राइट।
कल भी हुआ है मेरे साथ, बैंक निफ्टी में भी हुआ था ये, तो टच करके भाग, कल या परसों हुआ था, सेम सेम सिनेरियो हुआ था कि वो पूरे जोन तक आया नहीं, जो हम- हमने मार्क किया था ना अंगद का पाँव, वहां तक आया नहीं।
क्या हुआ था सर?
एक दो दिन का देख लीजिए सर, वहां पे सेम सिनेरियो हुआ था। क्योंकि मैं भी यूज करता हूँ ये इंडिकेटर, मेरा दोस्त भी यूज करता है, मैंने उसको भी बताया लाइव में कि ये देख कैसे भागा है ऊपर से, क्योंकि लोग जोन का इंतजार करेंगे ना।
हम्म हाँ कहाँ पे?
एग्जैक्टली मुझे भी याद नहीं है।
नहीं नहीं अगर, अच्छा अच्छा सर, नेक्स्ट टाइम क्या करें ना, आप या तो फोटो लेके भेज दीजिए मेरे को।
Okay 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 okay.
क्योंकि सर मैं एक सिंपल सी बात मानता हूँ कि नोबडी is perfect, और यहाँ पे ना इस टूल में जैसे आप फीडबैक दे रहे हो, एक एक फीडबैक से ये इतना बड़ा हम लोगों ने बनाया।
हाँ हंड्रेड परसेंट। बराबर है सर।
ठीक है, तो नेक्स्ट टाइम अगर आपको जब भी वो लगे, ये मैंने जान के, ये जो इसकी विड्थ है जान के कम की, कीपिंग पीओआई तो आपका चेंज नहीं होगा, पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट सेम रहेगा।
हम्म हम्म ओके,
इसको आप चाहे डबल कर सकते हो या तीन गुना भी, उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता।
बराबर है।
बट मैंने ये कम किया था एक रीजन के लिए।
हम्म
आप देख लीजिए, अगर आपको दोबारा वैसा सिनेरियो मिले ना तो आप मुझे बता दीजिएगा।
हम्म Hundred percent, hundred percent.
ठीक है सर, धन्यवाद। Rishabh ji, welcome sir.
Okay, thank you, thank you very much.
Sir भेल का चार्ट करना।
Rishabh ji बता, किसका sir?
भेल, B H E L.
B H हाँ सर।
ये इंस्टीट्यूशनल सेलिंग है तो अ, इसका जो हाई था वो लास्ट टाइम टू थाउज़ेंड एट में था, ये थ्री ट्वेंटी के आसपास का हाई।
हम्म हम्म।
तो अभी इधर से मतलब आगे गिर सकता है स्टॉक या फिर ब्रेक कर सकता है, मतलब डेली टाइम फ्रेम पे देखोगे तो ज्यादा अच्छा पता चलेगा।
हाँ वही मैं कह रहा हूँ कि आपका, हाँ, क्या पूछना चाहते हो पहले वो पता लगे। सर ये तो लाइफ टाइम हाई है, थ्री ट्वेंटी पे आया था क्या कभी?
हाँ, टू थाउज़ेंड एट नाइन में मतलब ये थ्री ट्वेंटी के आसपास ही था, क्योंकि मेरा चार्ट में देख रहा था तो उधर पे उधर से इंस्टीट्यूशनल सेलिंग जोन था।
हाँ, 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 ओके, वो टूट गया शायद, राइट?
नहीं, मेरे इसमें अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है, मेरे इसमें इंस्टीट्यूशन सेलिंग जोन ही दिखा रहा है अभी इंटैक्ट।
अच्छा, आपके इसमें इंटैक्ट है। चलिए एक और कॉन्सेप्ट है, मैं बताने का बड़ा मन था लेकिन नेक्स्ट टाइम बताऊंगा। नहीं सर, थ्री ट्वेंटी तो मेरे को दिखा नहीं, यही हाईएस्ट दिख रहा है थ्री सिक्सटीन यहाँ पे।
मैं चार्ट का फोटो भेज दूंगा आपको।
हाँ
उन्होंने ए डी जे ऑन नहीं किया होगा ना सर?
हाँ, ये एडजस्ट ऑन किया हुआ है ना आपने?
हाँ जी, एडजस्ट ऑन किया है। फिर भी एक बार चेक कर लूंगा।
ठीक है सर, आप भेज दीजिएगा। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि यही हाईएस्ट मारा था इसने पहले। आ- आप कुछ प्रश्न भी था क्या आपका?
हाँ, लास्ट टाइम भी एक कंसेप्ट था बाकी जो मतलब मंथली पे ब्रेकआउट होते थे वो भी बाकी था बताना, वो भी पूछना था।
सर देखिए काफी ऊपर आ गया, और ये दो लाइनें हम लोगों ने पीछे से ही खींचे हैं कि जब भी इस वाली जोन में आ रहा है यहाँ से नीचे गिर जा रहा है, तो इस जोन के नीचे अगर आए और आपकी पोजीशन है तो निकाल लीजिएगा एक बार, तीन सौ सोलह के ऊपर बना लीजिएगा एंट्री, और एक बार photo मेरे को भेज दीजिएगा अगर वहां पे बन रही है।
Okay okay sir, thank yes.
Selling zone होनी चाहिए यहाँ पे, होगी होगी। आ, मोहम्मद इरफान जी सर बताइए क्या प्रश्न है आपका?
सर बंधन बैंक लगाइए एक बार डे चार्ट पे, फ्यूचर का लगाइए सर, फ्यूचर। सर इसमें अब ये मैंने ले रखा है, लेकिन यहाँ पर सेल का साइन आ गया, तो क्या मैं इसमें रुकूं या निकल जाऊं? ये सेल का।
नहीं सर, नहीं सर, अभी मैं देखिए ये सेल का साइन जो होता है ना, it, मैं इसका नाम चेंज करूंगा, it should not be sell, एक्चुअली क्या होता है कि कभी भी आ, ये मैंने कहा, इसका कॉन्सेप्ट क्या है कि कभी भी जब आप रिट्रेस करते हो ना किसी चीज को, जैसे कि अभी यहाँ से ऊपर गया, तो ये समझ रहा है कि यहाँ से थोड़ा सा ऊपर जाके गिरने के लिए, जैसे यहाँ से ये ऊपर गया था गिरने के लिए ऊपर गया था, ये गया था गिरने के लिए ऊपर गया था, जो ये रिट्रेस के लिए ऊपर आता है ना, इसको मैं रिट्रेस लिखूंगा वर्ड, क्योंकि सेल और बाय थोड़ा मैंने इसलिए लिखा था कि लोगों को समझ में आए।
हाँ। यस। हम्म, हाँ हाँ।
मैं आपको ये नहीं बोल रहा यहाँ पे सेल और बाय। अभी इसको आप कैसे टैकल करोगे, इसके नीचे एक लाइन डाल दीजिए, अगर इसके नीचे आता है तो वो सेल आपका वैलिडेट हो जाएगा,
ओके।
फिर आप निकल जाना, फिर मत।
ठीक ठीक ठीक। और यही सर बाई वाला जो सिग्नल आता है बाई वाला, उसमें भी सेम सिनेरियो रहेगा, ये इसी को फॉलो करना है।
इसमें क्या होता है ना कि हाँ उसमें सेम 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 फॉलो करना है। आजकल था ना किसी के ऊपर, हाँ निफ्टी पे ही था ना, निफ्टी पे था, किसके ऊपर था, आया था मैंने देखा था। और ना सर इस इस कंडीशन को ना, हाँ ये देखिए ये सर अब ये क्या हुआ, लेकिन इसने इसकी बात नहीं मानी,
हाँ
तो बात ना मानी तो क्या हुआ, जिसमें भी सेल लिखा है उसके नीचे लगा दो लाइन, ऊपर गया थोड़ा सा सेल में तो आना ही था इसको, यहाँ पे आया, फिर दोबारा सेल में जब आया तो थोड़े छोटे मोटे पॉइंट देखे गए, जैसे वो हमारा वो है ना कि अरे छोटे मोटे नहीं भाई, बहुत पॉइंट देखे गए, ढाई सौ पॉइंट देखे, बहुत
हाँ हाँ हाँ। ढाई सौ पॉइंट देखिए सर। हाँ।
बहुत होते हैं। तो ये क्या होता है, ये हम ना जैसे आप ये समझिए कि कोई भी ऐसे लाइन जा रही है, वो लाइन क्या करती है, थोड़ी ऊपर जाती है, फिर जब नीचे आती है तो यहाँ से फिर रिट्रेस हो जाती है, यहाँ पे आती है फिर रिट्रेस हो जाती है, यहाँ पे आती है फिर रिट्रेस हो जाती है।
बहुत है।
तो इसके थ्रू मैं क्या कोशिश कर रहा हूँ ना कि कभी भी इस लाइन पे यहाँ पे आए और यहाँ से रिट्रेस होने वाली हो तो यहाँ पे लिख दिया भाई बाय बाय।
हाँ, I think sir आपने लाइव में बताया था, वो निकल गया था सेशन मेरा।
लाइव में बत...
हाँ निकल गया था वो थोड़ा, हाँ।
हाँ, एक बार मैंने बताया था। तो it is not a buy sign की जैसे आपने देखा बाय कर लो, इसका सिंपल सा रूल है, अगर इसने सेल बोल दिया है तो इसके नीचे सेल होगा, अगर इसने बाय बोल दिया है उसके ऊपर बाय होगा।
ओके। पर भाई ठीक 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 है, अब मैं मार्क कर लिया करूंगा। ठीक है sir, thank you so much sir.
Last question.
You welcome sir. हाँ जी, कौन बोल रहा था?
मैं प्रिया बोल रही थी भैया, लास्ट एक क्वेश्चन है मुझे।
हाँ जी।
मैं अभी जी एस एल वी पे अटकी हुई हूँ, तो मुझे क्या बाई वाला जो आपने समझाया था ना अभी, वो समझ आ गया मुझे, गेट सेट गो वाला।
हाँ हाँ।
बट अगर इन केस शॉर्ट के लिए मुझे देखना है तो फिर उसमें कैसे क्या क्या सिनेरियो देखूं मैं, उसमें भी कोई सिनेरियो बनाना है क्या?
<laughs> कहाँ से लाते हो ये प्रश्न? अभी थोड़ी देर पहले मैंने अभी थोड़ी देर पहले मैंने बोला था ना कि कुछ और बताना है, वो अगली क्लास में बताऊंगा।
अ, <laughs> मैं मेरे को लग रहा है कि ये कुछ अपनी टेलीपैथी चल रही भैया।
ब्रीफ में। <laughs> चलिए, ये मैं सोच रहा था, ठीक है मैं बता देता हूँ, बहुत ज्यादा खींचेंगे नहीं।
ठीक ठीक है, नहीं आप रख लीजिए, नेक्स्ट टाइम के लिए रख लीजिए, अभी हम लोग इस पे काम कर लेंगे जो अभी आपने सिखाया है ना, तो आप नेक्स्ट टाइम बता।
नहीं मैं अभी नहीं नहीं वो उसका मैं होमवर्क लेके जा रहा हूँ क्योंकि अभी मैं एक हफ्ते नहीं रहूंगा।
Oh is it, okay okay
ठीक है, तो जिस तरीके से हमने ये वाला फाइंड आउट किया था ना, इसका अपोजिट कैसे फाइंड आउट करना है कि गिरेगा कहाँ से, उसके लिए आपको क्या देखना है, पहले एक ब्लू जीएसएलवी कैंडल आए बाय साइड की, उसके ऊपर एक इनडिसाइसिव कैंडल हो, और जैसे ही वो इनडिसाइसिव कैंडल का लो तोड़ेगी वहां से, और अगर ब्लैक बन जाए तो गो वाली कैंडल हो जाएगी वो। जैसे कि यहाँ पे बन रहा है, पहले जीएसएलवी बनती है, बहुत अच्छी बात है, फिर एक इनडिसाइसिव कैंडल, ये देखिए ये इनडिसाइसिव है ना यहाँ पे, तो जैसे वो इनडिसाइसिव का लो तोड़ती है तो that means एक सेल स्टार्ट हो जाता है। अभी आपको क्या करना है कि आपको भूतकाल में कभी ऐसा हुआ था वो आपको ढूंढना है, और ऑब्वियसली लाइव में तो आप ढूंढेंगे ही। तो यहाँ पे तो फिर भी एक छोटा सा ये आ, ये देखिए एकदम परफेक्ट से एग्जांपल है। जीएसएलवी आई, एक ग्रीन उसके अंदर इंगल्फ हुई, ठीक है माफ कर देंगे उसको, एक इनडिसाइसिव कैंडल आई और उसके बाद क्या बनी, क्या बन गई है, G S L V sell, sell mean sell करो।
okay. तो ये ये मतलब अपर ट्रेंड में बनेगा बेसिकली, एंड then
ये अपर ट्रेंड में, इसको टॉप में ढूंढिए,
हाँ
इसको टॉप में ढूंढिए।
अपर ट्रेंड में पहले देखना है, then gate वाला गेट सेट गो देखना। ओके। हाँ
हाँ ये ऊपर वाला है, ये गेट यहाँ पे है,
भैया आपकी आवाज बहुत ब्रेक हो रही है।
क्या पता नहीं आजकल कुछ, और जब मैं सेशन लेता हूँ ना तभी ब्रेक होती है और कभी नहीं होती।
<laughs>
चलिए ठीक, ठीक है, तो ये सेम चीज को लिख के रखिए और मुझे भेजिए, चार्ट भेजिए।
कोई नहीं भैया, thank you, वैसे समझ आया।
आप टेन परसेंट वाले तो भेजो कम से कम यार, ठीक है, वरना लक्ष्मी मैया तभी मानती है जब।
लेकिन वेद भाई
मैं ही करूंगा सर, अभी होमवर्क करूंगा, मैं निकाल के दूंगा चार्ट अभी कुछ आपको। मैं होमवर्क है पूरा वीक, पूरे वीक निकाल कर दूंगा
बिल्कुल सर, मैं तो वो मास्टर हूँ जिसको सैलरी नहीं मिलती, फिर भी मैं बोलता रहता हूँ स्टूडेंट को, भाई पढ़ो पढ़ो पढ़ो।
चार्ट। <laughs> हाँ हाँ।
<laughs> अच्छा वेद भाई, ये जो फर्स्ट कैंडल है ना, जो फर्स्ट जीएसएलवी कैंडल है, उसका उसका नेक्स्ट कैंडल ने उसका हाई तोड़ा है, तो बेसिकली वहां पे एक बाई बनता था, है ना?
हाँ प्रशांत। हाँ नहीं, मैं अ, पहले आधे घंटे में तो वैसे भी बाय नहीं देखता, और इस जीएसएलवी के ऊपर बाय है बनता है, ये मुझे समझ में नहीं आया, मैंने नहीं बताया ऐसा कभी।
अच्छा।
जी एस एल वी के ऊपर बाय बनता है ऐसा मैंने कभी नहीं बताया।
एस के ऊपर बनता है भाई, ओ एन एस एस के ऊपर।
हर की, हाँ O N S, O N S पे बनता है बाय, हर की ऐसे नहीं बनेगा। ये जी एस एल वी और अ, हर की पौड़ी अलग अलग चीज है ना, मिक्स हो जाते हैं, मिक्स मत करो।
तो, तो आपका आपका
अगर ये इंडिसीजन नहीं होता ना सर, ये ग्रीन कैंडल के ऊपर अपना बाय बनता, right, O N S.
Sir ए
हाँ तब बन जाता है, तब ये ऐसे नहीं।
सर मैंने ए बी बी में आपको सेलिंग के लिए बताया था, आप ए बी बी का चार्ट लगाओ डेली पे दोबारा।
मुझे वही तरह समझ में नहीं आ रहा था, मैं कहा उसमें बाय का मजा ही नहीं था।
मुझे बोल बोलना ही पड़ गया फाइनली। डेली पे
अंजलि जी आज आप आइसक्रीम खाओ, एकदम ठंडा ठंडा दाल।
बाय जीएसएल भेजो सर, एड्रेस भेजती हूँ, भेज दो सर। बाय जीएसएलवी आई
अरे आप एड्रेस दो, अभी स्विगी करता हूँ आपको।
नेक्स्ट अभी कैंडल का वेट है।
ये नीचे नीचे तक आएगा, नी, नीचे, हाँ वही मैं देख रहा हूँ। तो अभी देखिए इसमें दोनों ही तरीके का, इसमें सिर्फ मैं वही इसमें वो था कि अगर मैं इसको बाई की साइड में देखूँ ना तो मुझे एक ही प्रॉब्लम आ रही है कि बाई की साइड में इसकी बॉडी नीचे थी।
हम्म,
और सो हाँ, फिर सेलिंग के लिए ठीक है, सेलिंग के लिए अभी जी एस एल वी बना,
नहीं नहीं, मेरा सेलिंग के लिए था ये। नहीं नहीं नहीं, अभी अगर एक बार जीएसएल ब्लैक जीएसएल बन जाती है ना तो सेलिंग के लिए देख सकते हैं। और वैसे यहाँ पे भी देख सकते हैं क्योंकि ये डिमांड वो सप्लाई जोन में है ना।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही जवाब। और कल एक और भेजा था ना तूने जिसमें नीचे ब्लैक कैंडल के नीचे यहाँ पे कंसोलिडेट, उसमें भी सेम ही।
हम्म, टाटा कॉम।
अब ज्यादा बात मत कर। हाँ
टाटा कॉम।
ठीक है, चुप हो जा थोड़ी देर, मत कर।
<laughs>
इसमें मैं बाइंग के लिए क्यों मे, मेरे को मन नहीं कर रहा था क्योंकि इसके अंदर सेम चीज, सेम लॉजिक, इसके नीचे क्योंकि बॉडीज जारी है ना, ये ब्लैक के नीचे जाना बहुत गंदी बात है। ठीक है जी, चलिए कोई और प्रश्न है किसी का, या फिर आज के लिए क्लोज कर सकते हैं? चलिए छोटा सा अपडेट ये है कि आ, मैं अवेलेबल नहीं हूँ पिछला नेक्स्ट पूरा वीक, तो आ, जो एक्सेस वगैरह रहता है या कुछ रहता है तो थोड़ा घूमने जा रहा हूँ, मेरे बच्चे का नीट का एग्जाम है कल, वो खत्म होने के बाद तो एक दो तीन दिन का ब्रेक, सो that उसको फिर और भी एग्जाम्स की तैयारी करनी है, तो मैं अवेलेबल नहीं रहूँगा। अगर अवेलेबल होता हूँ कभी लेट नाइट या इंटरनेट वगैरह मिलता है तो थोड़ा बहुत ही रहूँगा। ट्रेडिंग टाइम में तो मुझे नहीं लगता बिल्कुल भी इन्वॉल्वमेंट रहेगी मेरी पूरे हफ्ते। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, आराम से ट्रेडिंग कीजिएगा, ट्रेडिंग को बिजनेस की तरह समझ के।
और सरस्वती माता की जितना ही आप समझ सकते हैं कि सरस्वती की सरस्वती का मतलब ये है कि जितना लर्निंग कर सके लर्निंग कीजिएगा, ठीक है जी। तो बम बम बोले, जैसा भी रहेगा अपडेट भेजूंगा, फोटो भेजूंगा वहां पे कैसा रहता है। चलिए, जय माता दी, बम बम बोले, bye।
Thank
Okay, thank you.
Thank you sir.
thank you.
जय माता दी, जय माता दी।
Thank you sir.